ठीक है, अब यहाँ पे देख लो, जैसे मैं आपको बोला था, आ, तीन चीजें आपको मैंने यहाँ पे बोली थी, आपको याद है सबको गाइस? रूल्स, रूल्स याद है? ग्रेविटी क्या करता है? Gravity is always acting downward, M G होता है, मास इंटू ग्रेविटी। ग्रेविटी की वैल्यू हम लोग 10 लेते हैं, कभी कभी 9.8 भी लेंगे, ठीक है। फिर नॉर्मल फोर्स क्या करता है? नॉर्मल कब होता है? जब एक्चुअली बॉडी कॉन्टेक्ट में होता है, तो नॉर्मल फोर्स क्या करता है? पुश करता है। और कौन पुश करता है? जैसे मैं हूं तो मेरे कॉन्टेक्ट में जितने भी सरफेसेस है वो मुझे सब कुछ क्या करेंगे? धक्का देंगे, पुश करेंगे। जैसे जो ग्राउंड है मुझे ऊपर पुश करेगा। सपोज मैं पीछे ऐसा करके लेट के खड़ा हूं तो पीछे वाला जो वॉल है या ये स्क्रीन है मुझे आगे पुश करेगी। सो हर एक कोई मुझे पुश करता है, ठीक है, मतलब आजू बाजू वाला। और ध्यान में रखना डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में है वही पुश करेगा, ठीक है। आ, टेंशन क्या करता है? टेंशन गाइस, टेंशन क्या करेगा? टेंशन जो होता है, टेंशन फोर्स क्या करता है गाइस? पुल करता है। तो tension pull, normal force push, और ये सब कुछ आपको पता है, राइट। चलो, तो इसके ऊपर ही मैंने कुछ कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे आपको दिए थे, मतलब टेंशन वेंशन निकालने वाले। अब एक काम करते हैं, न्यूटन के थ्री लॉज, कौन से कौन से न्यूटन के थ्री लॉज हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको लिखता हूँ एन एल एम, न्यूटन के पहले थ्री लॉज हम लोग पूरे के पूरे लिख के रखते हैं, मतलब मैं लिखूंगा नहीं, जस्ट बताऊंगा आपको। न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या है? न्यूटन का जो फर्स्ट लॉ होता है वो आपने मतलब अच्छी तरीके से देखा होगा, पढ़ा होगा, ठीक है। न्यूटन का फर्स्ट लॉ ये होता है गाइस, तब ठीक है, एक काम करते हैं, न्यूटन का first law, second law and third law, सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है? सबसे इंपॉर्टेंट लॉ कौन सा है यहाँ पे? फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड में, ये सब लोग बचपन से पढ़ते हैं तो मैं लिखूंगा नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट है सेकंड लॉ, ठीक है। सेकंड लॉ के अंदर लिखा जाता है F is equal to M A, ठीक है। सेकंड लॉ में हम लोग लिखते हैं F is equal to mass into acceleration, और एफ नेट मास एक्सेलरेशन इसमें लिखते हैं हम लोग सेंटर ऑफ मास। अब ये क्या है, ठीक है, सीओएम का मतलब होता है सेंटर ऑफ मास। अब ये क्या है ये अपन बाद में तो पढ़ने वाले जनवरी में, ठीक है, बट अभी के लिए ऐसा पकड़ लो, what is centre of mass. आपको यहाँ पे देखो, यहाँ पे सब लोग यहाँ पे देखो, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा था, आप याद करो, बॉडी के सेंटर से कहाँ से ड्रॉ किए सारे फोर्सेस, जो सारे फोर्सेस हम लोग जो ड्रॉ करते थे वो कहाँ से ड्रॉ करते थे गाइस? सेंटर ऑफ मास से। तो ये जो होता है इसको ही हम लोग सेंटर ऑफ मास बोलते हैं, सीओएम, ठीक है। अब सेंटर ऑफ मास कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्या है वो, ये, अ, अपना हीट थर्मोडायनामिक्स एंड मतलब ये हीट एंड थर्मोडायनामिक्स और मैं रे ऑप्टिक्स खत्म करने के बाद मैं स्टार्ट करने वाला हूँ जनवरी में, ठीक है। मतलब मैकेनिक्स जब अपना पूरा वापस स्टार्ट होगा, मैकेनिक्स मतलब, अ, ओल्ड बैच के साथ, ठीक है। तो जो अपना इवनिंग का जो रेगुलर बैच है उसमें वो स्टार्ट होगा गाइस, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा कि सेंटर ऑफ मास क्या होता है। अभी के लिए ध्यान में रखना, कोई भी बॉडी है, एक बॉडी एक पॉइंट मास में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब जैसे मैं हूँ अभी खड़ा हूँ यहाँ पे, मुझे सपोज पूरे का पूरा एक पॉइंट मास में कन्वर्ट करना है, मतलब मुझे एक छोटा सा पॉइंट में कन्वर्ट करना है, और मैं कहाँ पे रखूँगा उस पॉइंट को, उस पोजीशन को हम लोग बोलते हैं सेंटर ऑफ मास, ठीक है, ध्यान में रखना। तो ये basically F is equal to M A, और ये दोनों वेक्टर है, ठीक है। ये अपना क्या था, F is F net. F net का मतलब समझ में आ रहा है ना अभी, क्योंकि आपको पता ही है सबको एफ नेट का मतलब क्या है, resultant force, resultant force, total force. एक बॉडी के ऊपर बहुत सारे फोर्सेस लग रहे होंगे, ग्रेविटी, नॉर्मल, टेंशन, फ्रिक्शन, ये वो, ठीक है, सारे फोर्सेस को ऐड कर दो, is equal to mass into acceleration, काम खत्म। बचपन में इसको हम directly F is equal to M A लिखते थे, ठीक है, बट अभी हम लोग ब-, अ, बड़े हो गए, अब बचपन में नहीं रहा, तो हम लोग उसको वेक्टर का सिंबल, एफ नेट, ये सब कुछ यूज करेंगे। ये था मेरा न्यूटन का सेकंड लॉ। अब एक्चुअली उसको और भी कुछ कुछ लोग अलग-अलग तरीके से लिखते हैं, जैसे कुछ लोग यहाँ पे उसको हम लोग वापस कोलिजन में कुछ, अ, कुछ बुक्स में ऑलरेडी डिफाइन किया है, मैं बाद में उसको ये करता हूँ, ये ऐसा भी कर किया जाता है, ठीक है। अब ये क्या है आपको पता है क्या ये क्या है? किसी को पता है what is P यहाँ पे, what is P? इसको हम लोग गाइस, इसको हम लोग बोलते हैं rate of change of momentum. Force को प्रेशर, पी प्रेशर नहीं है यहाँ पे, पी is rate of, मतलब P is momentum and rate of change of momentum भी बोलते हैं फोर्स को, ठीक है। लेकिन ये जो डेफिनेशन है फोर्स की, ये मैं बाद में दूँगा, अभी नहीं। अभी के लिए F is equal to M A काफी है। जस्ट मैं लिख के रख रहा हूँ, ग्रीन में लिख के रख रहा हूँ, बाद में रिजल्ट is letter, ठीक है। कुछ बुक्स में यह पहले ही होता है, मैं बाद में पढ़ाऊँ। हाँ, फर्स्ट लॉ क्या है, what is first law? किसने बोला sir first law of, like first law of Newton, NEWTON LAW'S OF MOTION का फर्स्ट लॉ क्या होता है? तो गाइस फर्स्ट लॉ ये होता है, मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं। फर्स्ट लॉ क्या होता है, लॉ ऑफ इनर्शिया बोलते हैं, राइट, लॉ ऑफ इनर्शिया। आपको पता है लॉ ऑफ इनर्शिया का मतलब क्या है? अभी आप लोगों ने काइनेमेटिक्स वगैरह पढ़ लिया है, मैं आपको एकदम सिंपल सी बात बता रहा हूँ। लॉ ऑफ इनर्शिया का मतलब होता है acceleration zero, acceleration zero, acceleration zero है, इसका मतलब ही law of inertia, acceleration zero. मुझे बताओ जब एक्सेलरेशन जीरो होगा तो क्या जीरो होगा? एक्सेलरेशन जीरो कब होगा? जब क्या चीज जीरो होगा? When net force, देखो ना सेकंड लॉ, मैंने इसलिए बोला ना सेकंड लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सेलरेशन जीरो कब होता है? जब नेट फोर्स जीरो होता है। When net force is zero, when F net is zero, बस यही मेरा लॉ है। आप थोड़ा सा याद कर लो, आप थोड़ा सा याद कर लो, हम लोग क्या बोलते थे फर्स्ट लॉ में, एक फर्स्ट लॉ की एक पूरी डेफिनेशन होती थी, body in motion will continue to be in motion और body at rest will continue to be at rest unless and until the external force is applied.
मतलब एक्सटर्नल फोर्स को मैंने अप्लाई किया ही नहीं तो बॉडी रेस्ट में थी, रेस्ट में ही रहेगी, वो मोशन में रहेगी तो मोशन में ही रहेगी, यूनिफॉर्म मोशन में। इसका मतलब आपको पता है एक्सेलरेशन जीरो, मतलब मैं जब बॉडी के ऊपर कोई भी फोर्स नहीं डालूँगा तो एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा। एंड एक्सेलरेशन जीरो का मतलब क्या होता है, कोई बोल सकता है व्हाट इज एक्सेलरेशन जीरो का मतलब? मैं बोलता हूँ जब एक्सेलरेशन जीरो हो, इसका मतलब क्या, वेलोसिटी कांस्टेंट। एक्सेलरेशन का जीरो का मतलब क्या होता है, वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाती है, बराबर कि नहीं? अरे एक्सेलरेशन जीरो मतलब क्या, कांस्टेंट वेलोसिटी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी। तो बॉडी यूनिफॉर्म वेलोसिटी से जाती रहेगी if net force is zero, एकदम सिंपल सी बात है, समझ में आ रहा है? या फिर बॉडी सपोज रेस्ट पे रहेगी। अब यहाँ पे देखो ये सारे जगह पे, सारे जगह पे जो भी मैंने अभी तक आपको यहाँ पे बताया है, सारे जगह देखो यहाँ पे, इन सारे जगह पे बॉडी क्या मूव कर रही है क्या, यहाँ पे बॉडी मूव कर रही है क्या गाइस, बताओ मुझे। यहाँ पे सब जगह पे जो मैंने पिछले वाले एग्जाम, पिछले वाले लेक्चर में जो एग्जांपल्स दिए थे, यहाँ पे ये भी ऐसी है, ये भी ऐसा ही है, ये भी ऐसा ही है, सब बॉडीज ऐसे के ऐसी है, ठीक है। तो मुझे बताओ इन सबका एक्सेलरेशन कितना है, इन सबका जो एक्सेलरेशन है वो कितना था, इन सारे बॉडीज का एक्सेलरेशन कितना था, जीरो था। एक्सेलरेशन इसका भी जीरो था, एक्सेलरेशन इसका भी जीरो था, एक्सेलरेशन इसका भी जीरो था, तो सबका बॉडी का एक्सेलरेशन कितना है, जीरो। तो बेसिकली जब एक्सेलरेशन जीरो होता है उसको हम लोग कौन सी केस बोलते थे, याद करो पहले वाले, पहले वाले पिछले वाले लेक्चर में क्या बोला था मैंने, equilibrium, right, the bodies are in equilibrium, और अपन ने सारा का सारा एफबीडी निकाल दिया था, राइट, ठीक है। तो न्यूटन का फर्स्ट लॉ तो ये था, सेकंड लॉ ये है, थर्ड लॉ बताओ क्या होगा। थर्ड लॉ, थर्ड लॉ को एकदम सिंपल टर्म में लिखेंगे अपन। Third law is nothing but action reaction, third law is nothing but action reaction, ठीक है। एक्शन रिएक्शन मतलब, ठीक है गाइस, जितना फोर्स, let's say मैंने, मैंने, मैंने इस पेन को मारा तो मैंने पेन के ऊपर एक फोर्स डाला, पेन ने भी मेरे ऊपर एक फोर्स डाला। Every force comes with action and reaction pair. मैं आपको एग्जांपल भी दूँगा, लेकिन थर्ड, आप थर्ड लॉ यहाँ पे लिख के रखो, एक्शन एंड रिएक्शन, ठीक है। चलो ए-, एक काम करो, ये, ये न्यूटन के तीन लॉज पहले लिख दो ऐसे ही जो भी मैंने यहाँ पे लिखे हुए, मैंने एक्चुअली आपको लॉजिकली लिख दिए यहाँ पे, ठीक है, ये लॉजिकली लिखा हुआ है, इनको अपन यूज करने वाले, टेंशन मतलब इनको यूज करने वाले, ठीक है। पहले एक छोटा सा क्विकली मैं एफबीडी का रिवीजन करने के लिए क्वेश्चन पूछूँगा आपको, वो करके अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है।
लिख के हो गया गाइस आपका सबका? ठीक है। सो गाइस अब यहाँ पे सब लोग देख लो। अब ये होने के बाद एकदम एकदम सिंपल, एकदम सिंपल। पहले मुझे बताओ, अपन देखो first law, second law, third law कैसे लगता है वो सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। पहले फटाफट अपने एफबीडी पढ़ी थी, सबने एफबीडी पढ़ी थी, तो एफबीडी पढ़ी थी तो एफबीडी को यूज करके क्विकली मुझे इसकी एफबीडी बताओ फटाफट, ठीक है। ज्यादा कुछ नहीं, ज्यादा मैं मतलब अलग क्वेश्चन नहीं देने वाला हूँ। फटाफट मुझे दो एफबीडी निकाल के आपको दिखाने हैं, ठीक है।
इसकी एफबीडी निकाल के बताओ और इसकी एफबीडी निकाल के फटाफट बता दो आप, ठीक है। एक मिनट, फटाफट एक एफबीडी निकाल के बता दो मुझे, ठीक है। चलो, या फिर एक काम करो, ये इसकी मत करो, एक मिनट, जो पहले वाला है ना इसकी मत करो, चलो इसकी ही कर लो, इसकी एफबीडी बताओ फटाफट। ये एक ही क्वेश्चन देता हूं मैं, दो क्वेश्चन क्यों, ये एक क्वेश्चन जो मैंने अभी आपको दिया है यहाँ पे सब कुछ आएगा। देखो फाइव केजी का ब्लॉक है, ऐसे स्ट्रिंग से लटका के रखा है, यहाँ पे एक मास है टू केजी का, इसके ऊपर एक टू केजी का और ब्लॉक रखा है। इसकी एफबीडी बनाओ चलो फटाफट, जो भी आपको पता है सारे फोर्सेस लगा के एफबीडी बनाओ, मैं दो मिनट दे रहा हूं आपको। चलो ड्रॉ कर ली क्या गाइस एफबीडी आपने? चलो चलो ठीक है, मैं ज्यादा टाइम नहीं देने वाला हूं। सब लोग यहाँ पे देखो, सब लोग यहाँ पे देखो, पहले मुझे बताओ, यहाँ पे टू, यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो स्ट्रिंग्स है, तो एक काम करते हैं, सब लोग सुनो, सब लोग सुनो, सब यहाँ पे देखो भाई, सब लोग यहाँ पे देखो, इस स्ट्रिंग में ये स्ट्रिंग है और ये स्ट्रिंग है, ठीक है। चलो इस स्ट्रिंग में टेंशन वन लेता हूं मैं, इस स्ट्रिंग में टेंशन टू। मैंने क्या बोला, वन स्ट्रिंग वन टेंशन, याद है सबको? स्ट्रिंग क्या करती है, पुल करती है। फिर ये यहाँ पे देखो, यहाँ पे कांटेक्ट भी है, देखो इस टू के जी फाइव के जी का जहां पे कांटेक्ट है वहां पे कांटेक्ट फोर्स ध्यान में रखना। तो यहाँ पे कांटेक्ट फोर्स मैंने ले लिया एन, नॉर्मल फोर्स एन ले लिया, राइट। बस पहले तो इतना ही मैंने किया। अब मुझे बताओ, ये इतना करने के बाद फ्री बॉडी डायग्राम का मतलब क्या होता है? फ्री बॉडी डायग्राम, बॉडी को फ्री करो, डायग्राम बनाओ। तो कितने बॉडीज है यहाँ पे बताओ मुझे पहले, कितने बॉडीज है? टू के जी, टू के जी, फाइव के जी, तीन बॉडीज, ठीक है। तो तीन बॉडीज सेपरेटली ड्रॉ करो। जैसे मैं यहाँ पे देखो बड़ा वाला बॉडी फाइव के जी यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। कोई बोलेगा सर टू के जी, देखो ऐसे वाला टू के जी यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। देखो मैं सारे अलग अलग ड्रॉ करके रखता हूँ आपको समझने के लिए। और यहाँ पे ये टू के जी ऐसे ड्रॉ कर ये भी टू के जी, ये भी टू के जी। चलो अब किसी के ऊपर कौन सा कौन सा फोर्स, पहले अपन काम करते हैं, पहले अपन सबसे इजी फोर्स कौन सा होता है, सबके ऊपर का सबसे इजी फोर्स कौन सा होता है? ग्रेविटी, एम जी, अरे M into G, M five G ten, तो ग्रेविटी ऑलवेज एक्टिंग डाउनवर्ड, तो five into fifty, two into ten M G, two into ten twenty, ठीक है, और ये भी कितना ट्वेंटी। तो मुझे तो ये जो सारे मैंने फोर्सेस ड्रॉ किए, ये कौन से फोर्सेस ड्रॉ किए मैंने? ग्रेविटी, देखो सेंटर से, देखो सेंटर ऑफ मास, इसको हम लोग बोलते हैं सेंटर ऑफ मास। ये यहाँ जो सेंटर से ड्रॉ किया ना मैंने इसको, ये जो पॉइंट है इसको हम लोग क्या बोलेंगे? सेंटर ऑफ मास बोलेंगे, ठीक है। हाँ, अब ये टू के जी देखो, ये टू के जी का ब्लॉक देखो, मुझे होता है ग्रेविटी नीचे है, इसके कॉन्टेक्ट में कौन है? कोई बोल सकता है इस, इस कॉन्टेक्ट, इसके टू के जी कॉन्टेक्ट में कौन सा ब्लॉक है? फाइव के जी। अब मुझे तो फाइव के जी टू के जी को कहाँ पे पुश करेगा, कहाँ पे पुश करेगा? ये जो फाइव के जी ब्लॉक है टू के जी को, मतलब टू के जी के एफबीडी के ऊपर ये जो नॉर्मल फोर्स है वो कहाँ पे आएगा? अपवर्ड। फाइव के जी टू के जी को ऊपर पुश करेगा तो नॉर्मल फोर्स कहाँ पे आएगा? ऊपर। तो नॉर्मल फोर्स आएगा ऊपर। ये समझ में आया सबको? ठीक है। हाँ, अब देखो, अब देखो ये वाला टू के जी, अब ये वाला टू के जी देखो, टू के जी, ये टू के जी के ऊपर ट्वेंटी फोर्स नीचे, टेंशन क्या करता है? पुश करता है, पुल, टेंशन पुल्स, तो टेंशन ऊपर पुल करेगा। कितने से पुल करेगा ऊपर? देखो टी टू, देखो टेंशन ऊपर से पुल करेगा टी टू, ठीक है। अब मुझे तो फाइव के जी, ये फाइव के जी देखो, फाइव के जी, फाइव के जी को ऊपर कौन पुल करेगा? देखो फाइव के जी को, देखो फाइव के जी कौन किस किस के कॉन्टेक्ट में? फाइव के जी आप देखोगे तो दो टेंशन है टी वन टी टू, तो वो तो लगाएँगे ही। चलो मतलब फाइव के जी के ऊपर दो टेंशन है, एक ऊपर टेंशन है टी वन और एक नीचे टेंशन है टी टू। एक बात बताओ मुझे, टी टू में क्या यहाँ पे ड्रॉ करूँगा? क्या मैं टी टू यहाँ पे ड्रॉ करूँगा गाइस? देखो टी टू जो है उसको नीचे पुल करेगा, तो ये वाला स्ट्रिंग उसको नीचे पुल करेगा, ये वाला स्ट्रिंग उसको ऊपर पुल करेगा। गाइस टी टू यहाँ भी पुल आप ड्रॉ करने के लिए ड्रॉ कर सकते हो, लेकिन एफबीडी का रूल क्या है? सारे फोर्सेस को कहाँ से ड्रॉ करना है? सेंटर से। हाँ, बाद में जाके हम तीन चार महीने के बाद जब पूरा मैकेनिक्स कंप्लीट करेंगे तब टी टू को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, जब टॉर्क वगैरह ऐसी कुछ कुछ चीजें होगी, टॉर्क याद करो, टॉर्क वगैरह सब हम लोग जब पढ़ाई करेंगे ना तब हम लोग टी टू को उधर ही रखेंगे, अभी के लिए नहीं। अभी के लिए टी टू को कहाँ पे लेके आओ, इधर ड्रॉ मत करो भाई, सब अपने एकदम सेंटर से ड्रॉ कर लो, सब, सब टी टू ई टू सबको सेंटर से ड्रॉ करना है। टी टू, टी टू यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे अपन, देखो सेंटर से, सेंटर ऑफ मास से ड्रॉ कर रहे हैं सबको, एफबीडी का रूल है।
अब इतना ही है क्या? नहीं है गाइस, देखो ना टू के जी, अरे फाइव के जी कॉन्टेक्ट में है ना टू के जी के, अरे five K G two K G contact में, तो टू के जी फाइव के जी को कहाँ पे धक्का देगा, कहाँ पे पुश करेगा? टू के जी फाइव के जी को कहाँ पे पुश करेगा? नीचे। कितने से? एन से। तो यहाँ पे भाई एन भी तो है, तो यहाँ पे देखो एन, एन फोर्स भी तो नीचे आएगा। देखो यहाँ पे कितना है, एन फिफ्टी टी टू, देखो तीन तीन फोर्सेस नीचे फाइव के जी के ऊपर। अब यहाँ पे देखो न्यूटन के दो लॉज लग रहे हैं ऑलरेडी। यहाँ पे सारे बॉडीज का एक्सेलरेशन जीरो है, यहाँ का भी एक्सेलरेशन जीरो, यहाँ का भी एक्सेलरेशन जीरो और इसका भी एक्सेलरेशन जीरो। क्या बोलते हैं उसको हम लोग ने, याद करो, इक्विलिब्रियम। इसको हम लोग बोलते थे गाइस इक्विलिब्रियम। तो बॉडीज इक्विलिब्रियम में है, ये पहले लेक्चर बताया था मैंने। अब बॉडी जब इक्विलिब्रियम में होती है, नेट फोर्स जीरो होता है, मतलब ये force equal to A force, ये फोर्स इक्वल टू ए फोर्स। तो क्या लिखेंगे, इक्वेशन लिखना चालू करो। इसका इक्वेशन लिखो, एन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी, इक्वेशन नंबर वन। इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो इसका इक्वेशन लिख दिया मैंने, इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, T two is equal to कितना, T two is equal to कितना, ट्वेंटी, इक्वेशन नंबर टू। और इक्वेशन नंबर थ्री इसका लिख देते हैं। अब यहाँ पे देखो टी वन ऊपर है, एन फिफ्टी टी टू सब नीचे है, तो टी वन ये ऊपर वाला फोर्स इक्वल टू सब सारे पैरेलल फोर्सेस एड ईच अदर, मतलब they, they get added, right, एक दो तीन, तो three forces we can add them, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, fifty plus N plus T two is my equation number three. अब एन एंड टी टू जो भी निकला है, ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पे डाल दो, twenty twenty forty, fifty plus forty कितना होगा, नाइनटी। तो मेरी टी वन की वैल्यू कितनी है, नाइनटी आ गई। इसको सॉल्व करके टी वन की वैल्यू कितनी है, नाइनटी न्यूटन आ गई, ठीक है। ये, ये सारा का सारा किसमें, न्यूटन में, मतलब न्यूटन इज इसका यूनिट, न्यूटन न्यूटन न्यूटन, ठीक है। आप में से कुछ कुछ लोग होंगे ना, वो क्या करेंगे पता है, सर ये न्यूटन का एन और ये वाला एन, इनको भी कट कर लेते हैं, twenty is equal to one. ये सब मत करो भाई, बचपन वाली चीजें। कुछ कुछ लोग होते हैं वो भी कर लेते हैं, ठीक है, मजाक कर रहा था गाइस, बट करो मत। Newton is unit and this N is normal force, ठीक है, दोनों सेम ही दिखते हैं। चलो मुझे बताओ सबको एफबीडी, अ, रिवाइज हो गई, एफबीडी रिवाइज हो गई गाइस। अब यहाँ पे एक चीज आपने, एक चीज, क्या यहाँ पे आपने न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन देखा है? क्या इस क्वेश्चन में आपने न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन देखा? बताओ गाइस। यस, यहाँ पे देखा है, यहाँ पे न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन है। देखो कैसे, टू केजी एंड फाइव केजी को देखो, two KG and five KG, two KG and five KG के अंदर कौन सा फोर्स दिख रहा है? ये टू केजी फाइव केजी के अंदर कौन सा फोर्स है?
दोनों के अंदर जो फोर्स है वो नॉर्मल कॉन्टेक्ट फोर्स है। अब देखो टू केजी के ऊपर मैं अभी मैं सर्कल कर रहा हूँ, ये जो टू केजी है उसके ऊपर नॉर्मल फोर्स कहाँ पे, कोई चाहिए तो दूसरे कलर में लिखता हूँ। टू केजी के ऊपर नॉर्मल फोर्स कहाँ पे, ऊपर के डायरेक्शन में, ऊपर के डायरेक्शन में। और वही नॉर्मल फोर्स फाइव केजी के ऊपर कहाँ पे, नीचे के डायरेक्शन में। देखो दोनों सेम ही नॉर्मल है। तो मुझे एक बात बताओ, जो येलो में ड्रॉ किया है नॉर्मल नॉर्मल मतलब टू केजी फाइव केजी के ऊपर नॉर्मल फोर्स डालता है तो फाइव केजी टू केजी के ऊपर भी नॉर्मल फोर्स डालता है, दोनों इक्वली क्या है, अपोजिट है कि नहीं, एक्शन रिएक्शन, भाई एक्शन रिएक्शन है कि नहीं? यस, बट ध्यान में रखना अलग अलग बॉडी पे एक्ट कर रहे हैं। देखिए टू केजी के ऊपर नॉर्मल फोर्स ऊपर एक्ट कर रहा है, ऐसा मत बोलो टू केजी के ऊपर नॉर्मल फोर्स ऊपर और नीचे दोनों जगह पे लगेगा, ऐसा नहीं। टू केजी के ऊपर ऊपर तो फाइव केजी के ऊपर नीचे। तो नॉर्मल फोर्स जो एक्शन रिएक्शन जो पेयर होता है वो अलग अलग बॉडीज पे लगता है। जैसे मैंने एग्जांपल भी दिया था, जैसे किसी ने आपको कान के नीचे बजाया, जैसे एक दोस्त है, आपने आपका एक गाल है, आपके, आपके जोर से उसने मारा, तो उसके हाथ ने आपके गाल के ऊपर नॉर्मल फोर्स इधर डाला, आपके गाल ने उसके हाथ के ऊपर नॉर्मल फोर्स इधर डाला, तो नॉर्मल फोर्स एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं, बट अलग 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 बॉडीज पे है। समझ में आ रहा है? अलग अलग बॉडीज पे। जैसे आप बाद में आप ये भी देखेंगे, आपको पता है अर्थ आपको खींचता है नीचे ग्रेविटी से, आपको पता है आप भी अर्थ को खींचते हो ग्रेविटी से, बट अर्थ बहुत बड़ी है तो मूव नहीं करती, आप मूव करते हो। जैसे अर्थ आपको खींचता है ना ग्रेविटी एमजी से, तो आप भी अर्थ को खींचते हो ग्रेविटी इतनी ही उतने ही फोर्स से, लेकिन ये बाद में अपन ग्रेविटेशन में पढ़ेंगे, ठीक है, अभी के लिए भूल जाओ इसको। ये समझ में आया सबको गाइस? तो जो येलो मैंने दिखाया है, जो येलो मैंने दिखाया है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं guys? Action reaction, action reaction, Newton's third law. तो ये भी प्रूव हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं न्यूटन का सेकंड लॉ। सबको समझ में आ रहा है? सबको समझ में आ रहा है? फटाफट आगे बढ़े हम लोग गाइस। अरे सबको समझ में आ रहा है क्या? आगे बढ़े क्या? चलो अब थोड़ा सा, थोड़ा सा पहले आगे बढ़ने के पहले थोड़ा सा वेक्टर, ठीक है। आज मैं बहुत सारी चीजें करवाने वाला हूँ, मतलब आज शायद से मेरी पुली, पुली तक आ, जाने की कोशिश करूंगा मैं, ठीक है। कि इनिशियल दो लेक्चर्स में थोड़े से स्लो ही करता हूँ क्योंकि नीट वालों को वगैरह भी बहुत काम में आते हैं, ठीक है। फिर आगे वाला लेक्चर थोड़ा सा और फास्ट जाएगा, तब तक एटलीस्ट आप लोग NEWTON LAW'S OF MOTION complete तो कर ही दोगे वीडियो से देख के, ठीक है गाइस। चलो अब यहाँ पे देखो, गाइस अब मुझे एक बात बताओ, सिंपल सी बात, ठीक है, मैं कुछ कुछ चीजें आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे देखो एक आ, मतलब मुझे पहले बताओ, एक फोर्स है, ठीक है, एक वेक्टर है, आ, ये फोर्स है, या आपको याद होगा दो दो वेक्टर होते थे, जैसे इस वेक्टर ये होता है टेन और ये मेरा ए वेक्टर, और मुझे बताओ ये जो मेरा है ऐसा वाला बी वेक्टर, ठीक है, और ये मेरा है सी वेक्टर, ठीक है, ये इसका मैग्नीट्यूड टू, इसका मैग्नीट्यूड एट। मैंने बोला A plus B plus C क्या होगा, तो आप कैसे करते थे इनको, कैसे करते थे A plus B plus C कैसे करते थे बताओ मुझे, क्या करते थे? A plus B plus C हम लोग क्या करते थे, सारे के सारे ऐसा लिखते थे ना, ये एक वेक्टर ए वेक्टर, फिर सी वेक्टर, मतलब ये ऐसा कर लेते थे हम लोग, ठीक है। इसको मैंने सी वेक्टर कर दिया, तो मुझे होता ये मेरा ए वेक्टर था जो कि टेन था, याद है? तो हम लोग क्या करते थे, टेन, ये था मेरा एट, ठीक है, तो दो वेक्टर तो हो गए। और बी वेक्टर कहाँ पे था, बी वेक्टर कहाँ पे था, let's say B vector मेरा इधर था पीछे, देखो ये मेरा बी वेक्टर था, let's say जो का जो था टू, तो मेरा बी वेक्टर है ऐसे टू, राइट, तो टेन एट टू। तो अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे जैसे ए वेक्टर हो गया, ए वेक्टर हो गया, बी वेक्टर हो गया, सी वेक्टर हो गया, तो इनको ऐड करके क्या आएगा, नेट रिजल्टेंट वेक्टर क्या आएगा, रिजल्टेंट वेक्टर क्या आएगा, किसको याद था रिजल्टेंट वेक्टर क्या आएगा, ten plus eight eighteen, eighteen minus two sixteen. ये सब कुछ याद है कि नहीं है आपको? तो रिजल्टेंट वेक्टर आर वेक्टर लिखते थे सिक्सटीन। अब मैं एबीसी नहीं लिखता, मैं फोर्सेस लिखता हूँ। अब यहाँ पे देखो आपको सब कुछ पता था, राइट, सिंपल। अब मैं क्या करूंगा, मैं एबीसी नहीं लिखता, मैं फोर्सेस लिखता हूं। तो मुझे एक बात बताओ, सपोज किसी ने बोला ये एक फोर्स है, दूसरा फोर्स है, ये तीसरा फोर्स है, ठीक है, ये एफ वन, एफ टू और मेरा एफ थ्री वेक्टर है। तो आप क्या करोगे, किन दो वेक्टर्स को ऐड करोगे, जैसे कि इसका मैग्नीट्यूड टेन है, इसका मैग्नीट्यूड एट है, इसका मैग्नीट्यूड टू है, तो इसका आंसर भी कितना आएगा, ten plus eight plus two twenty, और guys ten plus eight eighteen, eighteen minus two sixteen. तो मुझे बताओ इसका जो रिजल्टेंट फोर्स आएगा, रिजल्टेंट फोर्स क्या लिखेंगे अपन, रिजल्टेंट फोर्स की वैल्यू क्या लिखेंगे, सिक्सटीन लिखेंगे कि नहीं, ठीक है। तो ये सब कुछ पढ़ा था, लेकिन मुझे बताओ सपोज मैंने कुछ ऐसे दिया गाइस, एक वेक्टर को ऐसे दिया और दूसरे वेक्टर को मैंने ऐसे दिया, ठीक है, मैंने बोला कि ये मेरा एफ वन वेक्टर है और ये मेरा एफ टू वेक्टर है। अब दोनों को बताओ मुझे ऐड करके क्या मिलेगा। सपोज इसको मैंने लिखा ट्वेल्व, इसको मैंने लिखा टू, तो अब मुझे बताओ इन दोनों का वेक्टर एडिशन क्या होगा। और मैंने लिखा चलो यहाँ पे एक मैंने वेक्टर दिया और आ, जैसे मैंने लिखा यहाँ पे एट, या इसको मैंने यहाँ पे लिखा आ, फोर रूट थ्री, ठीक है, एफ थ्री वेक्टर। अब मुझे तो इन वेक्टर्स को कैसे ऐड करोगे, ये भी मैंने करवाया था, आपको याद है, और मैंने सपोज इसका एंगल लिखा, क्या करना पड़ेगा बताओ, ये ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना पड़ेगा, ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना पड़ेगा, 60 डिग्री कर लेते चलो। ऐसे क्वेश्चन में क्या करना पड़ता है, F one, F two, F three, याद करो क्या करना पड़ता है। देखो जो vectors along X and Y axis है वो तो वैसा का वैसा रहेंगे, इस वेक्टर का क्या लेना पड़ेगा आपको, याद करो थोड़ा सा, भूल गए क्या यार, ये पूरा का पूरा मैंने अभी क्या रिलेटिव वेलोसिटी भी हो चुकी है अपनी, इसका क्या लेना पड़ेगा, साइन एंड कॉस कंपोनेंट्स, भाई कंपोनेंट्स, तो कंपोनेंट्स क्या होंगे, तो आपको पता है ऐसे वेक्टर्स को ऐड करने के लिए क्या करते हैं, पहले ये मेरा एक्स, ये मेरा एक्स एक्सिस वाई एक्सिस तो हो गया, ठीक है, फिर हम लोग क्या करते थे, एक्स एंड वाई एक्सिस हो गया तो एफ वन का ये वाला जो कंपोनेंट होता है, ये वाला कंपोनेंट मैंने लिख दिया ट्वेल्व कॉस सिक्सटी, याद है ट्वेल्व कॉस सिक्सटी, ये वाला कंपोनेंट क्या हो गया, ट्वेल्व एंगल के बाजू वाला कॉस, इधर वाला साइन, तो मुझे होता ट्वेल्व साइन सिक्सटी, तो ये दो फोर्सेस, तो मुझे तो इसका कुछ काम है क्या, इसका कुछ काम है क्या, नहीं है, तो ट्वेल्व कॉस सिक्सटी मतलब क्या हुआ सिक्स, और यहाँ पे ट्वेल्व साइन सिक्सटी मतलब क्या हुआ सिक्स रूट थ्री। सबको समझ में आया? अब मुझे तो ये सिक्स है, ये टू है, तो बचेगा कितना, तो रिजल्टेंट फोर्स कहाँ पे बचेगा, रिजल्टेंट फोर्स अलोंग एक्स कितना आएगा, सिक्स और टू का इधर कंपोनेंट कितना आएगा, सिक्स और टू कितना बचा फोर, और ऊपर सिक्स रूट थ्री है, नीचे फोर रूट थ्री है, तो इधर कितना बचेगा six root three minus four root three, कितना बचेगा फोर रूट थ्री, याद है कि नहीं है? तो ये हो जाएगा मेरा रिजल्टेंट फोर्स, ये हो गया मेरा रिजल्टेंट फोर्स या नेट फोर्स, रिजल्टेंट फोर्स, या इसको हम लोग नेट फोर्स भी लिखते हैं। नेट फोर्स का ये वाला हो जाएगा फोर एक्स कंपोनेंट, ये हो जाएगा मेरा नेट फोर्स का कौन सा कंपोनेंट, वाई कंपोनेंट। सबको याद है? थोड़ा सा वेक्टर याद आया क्या, how to draw the components, या भूल गए? सॉरी, ये six root three minus four root three two root three, sorry guys, एकदम सही बोला आपने, my mistake, ठीक है। सिक्स रूट, ये ऊपर सिक्स रूट थ्री, नीचे four root three, two root three बचेगा, ठीक है। देखो इतना सबको याद आ रहा होगा ना भाई, तो तुम्हारा, तुम NEWTON LAW'S OF MOTION पढ़ चुके हैं, टेंशन मत लो, तुमने पढ़ लिया, तुमको कंपोनेंट्स निकालने आता है, ठीक है, तुमको एक्स एंड वाई एक्सिस, सबको X and Y axis draw करने को आता है, एक्स एक्सिस ऐसे, वाई एक्सिस ऐसे, ये सब कुछ आता है प्रॉपर तरीके से ना, तो तुम्हारा हो गया। मैं तुमको अच्छी क्वेश्चन भी करवाऊँगा, पहले मुझे होता है ये सबको समझ में आए, चलो ये सबको समझ में आए तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखो मैं कुछ क्वेश्चन डालता हूँ एकदम सिंपल। अपन अभी न्यूटन सेकंड लॉ देखने वाले, न्यूटन सेकंड लॉ भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। न्यूटन का फर्स्ट लॉ इक्विलिब्रियम वाला तो देख चुके हैं अपन, ठीक है। देखो ये था न्यूटन का फर्स्ट लॉ, देख चुके हैं ना न्यूटन का फर्स्ट लॉ, सब इक्विलिब्रियम में है।
एवरीथिंग is in equilibrium, मतलब सबका एक्सेलरेशन कितना है? जीरो है। अब एक्सेलरेशन जीरो नहीं है, सिंपल सी बात है। अपन अभी यूज करेंगे गाइस अपना एक ही इक्वेशन, न्यूटन का second law, which is F net is equal to mass into acceleration of centre of mass. F net का मतलब इसको हम लोग एफ रिजल्टेंट भी बोल सकते हैं, कुछ लोग इसको एफ रिजल्टेंट भी बोलेंगे। एफ आर मतलब एफ रिजल्टेंट। कोई दिक्कत है क्या? एफ नेट या एफ रिजल्टेंट दोनों सेम ही चीज है, ठीक है। तो मैं एक दो क्वेश्चन आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, फटाफट यहाँ पे देखो। मैंने बोला, ठीक है, ये ग्राउंड है, हम्म, कितनी एक्सिस होती है? दो एक्सिस, ध्यान में रखना, दो एक्सिस को अलग अलग करने का, अपना एक्स एक्सिस वाला काम अलग, वाई एक्सिस वाला काम अलग, ठीक है। अब ध्यान में रखना, अब मैंने यहाँ पे एट केजी का ब्लॉक दिया है, ठीक है, और मैंने इसके ऊपर एक फोर्स लगाया एफ वन फोर्स, जो लगाया मैंने 24 न्यूटन का। मैंने इसके ऊपर एक फोर्स लगाया एफ टू फोर्स, जो मैंने लगाया 8 न्यूटन का, ठीक है। मुझे बताओ बॉडी कहाँ पे जाएगी? इधर लगाया 24, इधर लगाया 8, बॉडी कहाँ पे जाएगी बताओ मुझे। छोटा exam, simple example, example 1, body कहाँ पे जाएगी? कौन सा फोर्स बड़ा है भाई? 24 बड़ा है, 8 छोटा है, 24 बड़ा है, 8 छोटा है। क्या मुझे बताओ इन बॉडी के ऊपर सिर्फ दो ही फोर्स लगेंगे? क्या इस बॉडी के ऊपर सिर्फ ये दो ही फोर्सेस लगेंगे और भी कोई फोर्स लगेगा? भाई ग्रेविटी फोर्स भूल गए तुम? ग्रेविटी नॉर्मल भूल गए क्या भाई? वो तो अपना एकदम पहले वाला था, फ्रिक्शन विक्शन नहीं ले रहे भाई, अब तक कोई फ्रिक्शन विक्शन नहीं है। हाँ तो मुझे बताओ फ्रिक्शन अभी तक, फ्रिक्शन, अ, दो लेक्चर के बाद, तो मुझे बताओ एट केजी के ऊपर और एक फोर्स लगेगा, कौन सा? ग्रेविटी, एम जी, यहाँ पे एम जी लिख के रखता हूँ, मतलब आपको समझ में आएगा, एटी। और नॉर्मल फोर्स कहाँ पे लगेगा भाई? नॉर्मल फोर्स वो भी भूल गए क्या? नॉर्मल फोर्स ऊपर लगेगा, इन दोनों के अंदर नॉर्मल फोर्स भी तो है, अभी तो पढ़ा था अपन ने, नॉर्मल फोर्स ऊपर लगेगा। अब मुझे बताओ ये बॉडी, बॉडी के कितने एक्सिस बोले मैंने? दो axis, X axis, Y axis. Body कहाँ पे मूव कर रही है? बॉडी कहाँ पे मूव नहीं कर रही है? कौन से एक्सिस पे मूव नहीं कर रही है? क्या आपको ऐसा लग रहा है कि बॉडी ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है? ऐसा नहीं ना। हाँ, तो along Y axis, Z axis तो छोड़ दो, वो तो उधर वैसे भी अपन पिक्चर में नहीं ले रहे उसको। Along Y axis body move कर रही है क्या? तो मुझे बताओ बॉडी का एक्सेलरेशन, ठीक है, मैं यहाँ पे जो लिख रहा हूँ ध्यान से देखो, बॉडी का एक्सेलरेशन अलोंग वाई एक्सिस कितना है? Along Y axis acceleration of the body कितना है? जीरो है। तो मुझे बताओ सपोज वाई एक्सिस के अलोंग बॉडी मूव ही नहीं कर रही है, तो इधर का नेट फोर्स कितना होगा? तो इधर का नेट फोर्स कितना होगा? तो एन की वैल्यू कितनी होगी? Net force along Y axis zero होगा, तो नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी होगी? ग्रेविटी है, तो किया है ना अपन ने, N is equal to eighty, equation number 1 सबने किया है कि नहीं किया है? N is equal to eighty, ये तो अपन ने पहले लेक्चर में ही किया था, राइट गाइस? हाँ, अब मुझे बताओ यहाँ पे एफ वन, यहाँ पे एफ टू, कोई बोल सकता है बॉडी कहाँ पे जाने वाली है, बॉडी का एक्सेलरेशन कहाँ पे होने वाला है, इधर बॉडी का एक्सेलरेशन कहाँ पे होने वाला है, बॉडी का एक्सेलरेशन इज टुवर्ड्स, ध्यान में रखना हमेशा एक्सेलरेशन को ऐसे लिखा करते हैं ए, ठीक है। तो एक्सेलरेशन अलोंग एक्स एक्सिस ये है, अलोंग एक्स एक्सिस है ना, ठीक है, इधर बॉडी मूव करेगी तो एक्सेलरेशन अलोंग एक्स एक्सिस जो है ए एक्स लिखेंगे। अब मुझे बताओ यहाँ पे ये 24 है, ये 8 है, तो कोई बोल सकता है इसका, इसका इक्वेशन क्या है, इसका इक्वेशन क्या है, इसका इक्वेशन क्या है, इक्वेशन क्या आएगा, याद करो सेकंड लॉ। अब यहाँ पे देखो सेकंड लॉ लगा रहा हूं मैं, F net is equal to mass into acceleration of centre of mass. अब मुझे एक बात बताओ, अब वेक्टर वेक्टर तो मैंने लिखा है, वेक्टर वेक्टर कुछ नहीं क्योंकि वन डायमेंशन है, ये 24 है 8 है, तो इधर आंसर क्या आएगा बताओ मुझे, 24 माइनस 8, समझ में आ रहा है, 24 माइनस 8 is equal to क्या, मास, मास कितना है 8 इंटू एक्सेलरेशन। ये आपको सबको समझ में आया क्या लिखा मैंने, सो 24 माइनस 8 इज 16, ठीक है। अरे भाई 24 माइनस 8, 24 is equal to मत करो ये और ये नेट फोर्स ना, net force, what is net force, F one minus F two which is 24 minus 8 which is 16, 16 is equal to eight A X, A x की वैल्यू कितनी आई, सबको समझ में आया क्या, एक्सेलरेशन कितना आया, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, सबको समझ में आया या नहीं आया गाइस, सबको समझ में आया कि नहीं आया बताओ जरा। जिनको समझ में नहीं आया भाई आपने कुछ वीडियो वीडियो कुछ देखे नहीं है, अ, पिछला वाला लेक्चर भी आपने देखा नहीं है, दीपांकर जाके थोड़ा सा सेल्फ स्टडी करना चालू करो, ठीक है। मैं वापस नहीं बताऊंगा इस चीज को क्योंकि इससे और इजी नहीं बता सकता मैं, ठीक है। आपको नहीं समझ में आ रहा होगा तो आपकी कुछ सेल्फ स्टडी में प्रॉब्लम है या आप चीजें पढ़ नहीं रहे, ठीक है। चलो ये सब, ये अब यहाँ पे मुझे बताओ नेट फोर्स क्या होगा, नेट फोर्स मतलब क्या, 24 बड़ा है 8 से तो 24 माइनस 8, 20, आपको पता है जि-, जो बड़ा फोर्स उसके बाजू में ही बॉडी मूव करेगी, तो क्या करेंगे 24 माइनस 8 मतलब ये नेट फोर्स हो जाएगा मेरा is equal to mass into acceleration, mass कितना है 8 है, ठीक है। अब आगे का, आगे का, अब आगे देखो सब लोग गाइस, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू गाइस, लिख के हो गया ना आपका, लिख के तो हुआ होगा, अरे लिख के हुआ होगा कि नहीं, चलो ये क्वेश्चन आप लोग करो, फटाफट करो। चलो एग्जांपल टू मैं आपको दे रहा हूँ, सब लोग आप फटाफट करो। ये एक बॉडी है, अब देखो यहाँ पे ये बॉडी है, ये बॉडी फोर केजी की है। अब इस बॉडी के ऊपर मैं एक फोर्स लगा रहा हूँ, देखो कैसे लगा रहा हूँ, एक फोर्स लगा रहा हूँ लेकिन ऐसे लगा रहा हूँ, और वो फोर्स है ट्वेंटी रूट टू न्यूटन। और यहाँ पे एक और फोर्स लगा रहा हूँ ऐसे, ठीक है, ये आपको ही करना है। यहाँ पे फिर फोर्स लगा रहा हूँ फोर न्यूटन, दो फोर्सेस लगा रहा हूँ मैंने, यहाँ पे एफ वन फोर्स लगाया, मैंने यहाँ पे एफ टू फोर्स लगाया, ठीक है। अब मुझे बताओ कि बॉडी का एक्सेलरेशन कितना होगा। Find the acceleration of the body, find the acceleration of the body, ठीक है। हाँ, एंगल दिया है 45 डिग्री, सॉरी गाइस सही बोला किसने, सर एंगल ही नहीं दिया है, एंगल इज 45 डिग्री, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को करो, थोड़ा सा आपने बोला ना कंपोनेंट विम्पोनेंट निकाल के along X axis along Y axis separately solve करो और बताओ मुझे आंसर कितना होगा।
गाइस बताओ मुझे, ये ट्वेंटी रूट टू है, ये फोर न्यूटन है, क्या करोगे? अब, अब मुझे पहले तो एक बात बताओ, पहले तो सारे, सारे फोर्सेस को ड्रॉ करो, ठीक है, सारे फोर्सेस को ड्रॉ कर दे पहले। मुझे तो और कौन सा कौन सा फोर्सेस है, एक सिंपल वाला फोर्स जो अपन ने बोला था gravity which is M G forty, ठीक है, एम जी वाला फोर्स जो फोर्टी न्यूटन वाला है, और एक नॉर्मल फोर्स जो ऊपर है, ठीक है। तो ये फोर्सेस तो हो गया, देखो दो, दो रेड वाले की। अब देखो एफ वन जो है वो पंगा दे रहा है, तो एफ वन के कितने कंपोनेंट आएँगे बताओ, एफ वन के कितने कंपोनेंट आएँगे? एफ वन है ट्वेंटी रूट टू, इसके दो कंपोनेंट आएँगे, ये और एक ये, बराबर, दो कंपोनेंट, मतलब एफ वन भी चला गया। एफ वन के दो कंपोनेंट क्या होंगे, twenty root two cos forty five, तो twenty root two cos forty five which is equal to कितना, twenty, and twenty root two, twenty root two sine forty five, वो भी दोनों क्या हो जाएगा ट्वेंटी। अब ये मैं ना हमेशा cos forty five sine forty five लिखूँगा नहीं, मैं सीधा ट्वेंटी ट्वेंटी लिखूँगा। अब ये ट्वेंटी, ये ट्वे-, ये फोर, अब मुझे बताओ इसका कुछ काम है क्या? इसका कुछ काम नहीं है। अब देखो यहाँ पे ये ट्वेंटी न्यूटन है और ये फोर न्यूटन है, बॉडी कहाँ पे जाने वाली है बताओ मुझे। ये ट्वेंटी न्यूटन है, ये फोर न्यूटन है, बॉडी कहाँ पे जाएगी? फोर केजी की बॉडी कहाँ पे मूव होगी? टुवर्ड्स राइट, टुवर्ड्स राइट जाएगी। मैंने आपको सबको बोला था गाइस आपको वीडियोस देख के आना है। कुछ लोग यहाँ पे जो डाउट्स पूछ रहे हैं जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है ना, उन्होंने पिछले वाला लेक्चर मेरा अटेंड किया, ठीक है, कुछ लोगों ने फर्स्ट लेक्चर मेरा मिस किया था क्योंकि मैंने अटेंड-, अटेंडेंस देखा, कुछ लोगों ने, अ, फर्स्ट लेक्चर मिस किया, डायरेक्ट सेकंड लेक्चर में बैठ गए, जैसे कि भाई मतलब, अ, जेई नीट सब कुछ आपका ही है, मतलब कभी भी आओ कभी भी बैठो। गाइस ऐसा नहीं करना है। आपने सपोज आपका लेक्चर मिस हुआ होगा due to any reason, you are attending practicals और you are attending college और कुछ भी, आपका काम है सेकंड लेक्चर के पहले वो पहला वाला लेक्चर देख के आओ। या आप बीमार हो या कहीं पे गए हो, शादी के लिए गए हो किसी के, या घूम रहे हो, ठीक है, आपका काम क्या है सेकंड लेक्चर के पहले फर्स्ट लेक्चर को देखने का, ठीक है, और उसके बाद उधर जो मैंने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उसको फॉलो करने का, ठीक है। चलो ठीक है, ये ट्वेंटी न्यूटन, ये फोर न्यूटन, मुझे होता बॉडी कहाँ पे मूव करेगी, यहाँ पे बॉडी कहाँ पे मूव करने वाली है, ये ट्वेंटी न्यूटन है, फोर न्यूटन है, बॉडी कहाँ पे मूव करने वाली है बताओ, अलोंग कहाँ पे, अलोंग कहाँ पे, अलोंग राइट मूव करेगी, एक्सेलरेशन ये होगा, देखो एक्सेलरेशन अलोंग एक्स एक्सिस, कोई बोल सकता है एक्सेलरेशन अलोंग वाई कितना है, एक्सेलरेशन अलोंग वाई कितना है? बॉडी ऊपर मूव करेगी क्या नहीं? तो एक्सेलरेशन अलोंग वाई कितना है? जीरो है, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे बताओ एक्सेलरेशन एक्स, अब यहाँ पे दो इक्वेशन आएँगे, एक्सेलरेशन अलोंग वाई, ठीक है। तो वाई एक्सिस का इक्वेशन अलग से लिख दो, वाई से इक्वेशन क्या आएगा? एक्सेलरेशन अलोंग वाई जीरो है, ठीक है, तो नेट फोर्स भी जीरो है, मतलब क्या ऊपर एन ट्वेंटी, तो ये लोगों ने गलती किया होगा, लोगों ने direct N is equal to forty लिखा होगा, गलत है गाइस। इक्वेशन आएगा एन प्लस ट्वेंटी, दो, दो फोर्सेस देखो, N plus twenty equal to forty, equation number one. सबको समझ में आया? तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी है? ट्वेंटी आई। एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस का इक्वेशन क्या होगा? एक्स एक्सिस का इक्वेशन क्या होगा? एक्सेलरेशन एक्स है, तो हम लोग क्या लिखते हैं यहाँ पे? F net is equal to mass into acceleration of centre of mass लिखने के लिए, ठीक है। एफ नेट कितना है? ये ट्वेंटी है, ये फोर है, तो इधर क्या लिखेंगे अपन? Twenty minus four is equal to mass, mass कितना है? Four, four into acceleration along X axis. तो ट्वेंटी माइनस फोर कितना हुआ? Sixteen, sixteen by four is four, so acceleration along X axis कितना आया? फोर मीटर पर सेकंड स्क्वायर आया। सबको समझ में आया कि नहीं आया? सबको समझ में आया कि नहीं आया है क्वेश्चन गाइस? सबको समझ में आया? अनीश, आ, वीडियो, आ, वीडियो रिकॉर्डिंग देख लेना, कोई भी रिपीट नहीं होगा, क्योंकि ये रिपीट करने की नौबत आ रही है, मतलब तुमने मेरी रिकॉर्डिंग्स देखी नहीं है, तुमने चीजों को फॉलो नहीं किया है जेवाईसी से भी या फिर प्रीवियस, आ, Masterclass के फर्स्ट लेक्चर से, ठीक है। कभी भी आदमी, आ, एक बार वीडियोस देख के आता है, उसके बाद सेकंड उसको अभी आज का लेक्चर आपका रिवीजन होना चाहिए, it should not be your first lecture. मैंने आपको हमेशा बोला था this should be your revision. जो आधे लोगों ने देख के आया, आधे लोगों ने नहीं देख के आया, तो मुझे समझ में आ चुका है, ठीक है, कि कौन लोग ने देख के आया, मतलब कौन सीरियस है पढ़ाई में और कौन ऐसे ही पढ़ रहा है, ठीक है। जो गाइस सीरियस है वही जेई और नीट क्वालिफाई करेगा और आगे जाएगा, जो सीरियस नहीं है भाई पछताएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, इसका स्क्रीनशॉट भी लेके रखो।
जिनको इंस्ट्रक्शंस पता नहीं है क्या करना है, मैंने पिछले लेक्चर में इंस्ट्रक्शंस दे दी है पूरी की पूरी, वो वीडियो देखो, उधर का रिकॉर्डिंग देखो, देखो वहाँ पे मैंने क्या इंस्ट्रक्शंस बताया हुआ है, ठीक है, और वो इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करो। और इस ध्यान में रखना, NEWTON LAW'S OF MOTION आपका अच्छा नहीं हुआ ना, ये सब कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा होगा ना, मतलब आप समझ जाओ कि भाई आप बहुत बड़ी कुछ तो गलती कर रहे हो, ठीक है। गुड गुड, देखो जिन लोगों ने किया है, मुझे पता है पढ़ने वाले लोग कौन है, तुमने नोट्स बनाए वगैरह, अच्छी बात है, वेरी गुड, ठीक है, very good Jaya, very good Anuj, और जो जो लोग बोल रहे हैं यश, गुड, तुम लोग प्रॉपर ट्रैक पे हो। और जो लोग रिप्लाई करते हैं ना, मतलब जो चैट पे रिप्लाई करते हैं उनके नाम मेरे दिमाग में जाते हैं, ध्यान में रखना। जो लोग चैट पे रिप्लाई नहीं करते वो नाम, वो नाम मेरे दिमाग में नहीं जाएँगे। जब भी मैं अलग-अलग सेंटर्स पे विजिट करूँ या कभी आपको मिलूँगा तो भाई जो लोगों ने रिप्लाई किए हैं, जो लोग मेरे साथ बात करते तो मुझे दिमाग में आएँगे, ठीक है, और बाकी लोग भाई दिमाग से निकल जाएँगे, सिंपल सी बात है, जिंदगी का रूल ही वो है। कुछ लोग प्योर ऑनलाइन वाले भी है अपने साथ, जो प्योर ऑनलाइन वाले भी है, ठीक है, उन लोग के लिए, हाँ अभी जैसे किसी का, जैसे अनिश ने बोला कि सर ये क्वेश्चन आपने स्टार्ट किया, मैं ऑफलाइन हो गया था, कोई दिक्कत नहीं है, वापस देख लेना तू, ठीक है, क्योंकि इसमें ये रिवीजन मतलब तू, अ, वीडियो रिकॉर्डिंग देख लेना, समझ में आ जाएगा। चलो एग्जाम्पल थ्री कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सब लोग देखो, एग्जाम्पल थ्री में थोड़ा सा अलग, अब डबल ब्लॉक क्वेश्चन, मतलब थोड़े से अलग टाइप के क्वेश्चन। यहाँ पे देखो, जैसे मैंने यहाँ पे, यहाँ पे देखो क्या किया मैंने, मैंने एक ब्लॉक रखा और उसके सामने और एक ब्लॉक रखा। मैंने बोला ये ब्लॉक थ्री केजी का है और ये ब्लॉक है फोर केजी का, ठीक है। और मैंने इसके ऊपर ऐसे फोर्स लगाया, मैंने इसके ऊपर एक फोर्स लगाया, ठीक है, एफ वन फोर्स इस तरीके से लगाया मैंने, ट्वेंटी एट न्यूटन का, मैंने ट्वेंटी एट न्यूटन का फोर्स ऐसे धक्का दिया इसको, ठीक है। और मैंने यहाँ पे एक फोर्स लगाया एफ टू फोर्स, देखो यहाँ पे ऐसे, इधर भी एक फोर्स लगाया मैंने, ये लगाया मैंने सेवन न्यूटन का। मुझे बताओ, मतलब ये three and four KG block को कोई इधर से भी धक्का मार रहा है, इधर से भी धक्का मार रहा है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे, यहाँ पे बोला है कि इन बॉडीज का एक्सेलरेशन कितना होगा, ठीक है, और इन बॉडीज के अंदर मुझे तो कहाँ कहाँ पे कॉन्टेक्ट से बताओ मुझे यहाँ पे, कितने कॉन्टैक्ट फोर्सेस दिख रहे हैं आपको यहाँ पे? एट प्रेजेंट कितने कॉन्टैक्ट फोर्सेस दिख रहे हैं आपको यहाँ पे? देखो ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, ठीक है। अब मुझे तो यहाँ पे कितने कॉन्टैक्ट फोर्सेस दिख रहे हैं आपको? नहीं, अच्छे देखो, अच्छे देखो। कोई बोलेगा सर ये तो है ही ना नॉर्मल फोर्स एन वन, ये कॉन्टैक्ट है, ये फोर के जी ग्राउंड का यहाँ पे नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स है एन टू, तो यहाँ पे एन वन एन टू तो है ही। गाइस ये एक दूसरे के साथ भी तो है, यहाँ पे देखो ना एक दूसरे के साथ भी तो ये कॉन्टैक्ट फोर्स है ना यहाँ पे, ठीक है। तो इसको चलो इसको मैं ग्रीन में लिखता हूँ, ये देखो एक कॉन्टैक्ट फोर्स यहाँ पे भी है, तो यहाँ का जो कॉन्टैक्ट फोर्स है उसको हम लोग क्या लिखेंगे, क्या लिखना है आपको, एन थ्री, एन थ्री लिख देते हैं, ठीक है। और मुझे बताओ ये दोनों बॉडीज का एक्सेलरेशन कहाँ पे होगा, ये दोनों बॉडीज का एक्सेलरेशन कहाँ पे होगा? आपको क्या लगता है किस, कौन सा फोर्स ज्यादा है, ट्वेंटी एट बड़ा है सेवन बड़ा है? ट्वेंटी एट बड़ा है, तो ये कहाँ पे मूव करेंगे, ऐसे मूव करेंगे कि नहीं, ठीक है। तो बेसिकली गाइस ये इस तरफ मूव करेंगे along X axis, positive X axis, इधर मूव करेंगे, ठीक है। तो कभी भी, कभी भी ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा ना तो सारे अननोन लिख देने का, एक्सेलरेशन ए। तो मुझे बताओ कितने अननोन है यहाँ पे, कोई बोल सकता है कितने अननोन है यहाँ पे? अननोन्स कितने? N one, N two, N three, A, कितने अननोन है? अननोन्स कितने? नॉर्मल फोर्स एन वन अननोन है, एन टू अननोन है, एक्सेलरेशन अननोन है, एन थ्री अननोन है। इतने सारे अननोन है कि नहीं है? These are unknown. Unknown मतलब क्या, जिसकी वैल्यू अपने को पता नहीं है। तो मुझे होता है फोर अननोन्स है तो कितने इक्वेशंस लगेंगे, कितने equations do you need, how many equations do you need guys? अरे चार अननोन, चार इक्वेशन बचपन में पढ़ा है, चार अननोन, चार इक्वेशंस, ठीक है। चलो पहली चीज अपने दिमाग में क्या आनी चाहिए, क्या बनाना है आपको बताओ मुझे। पहली चीज आपके दिमाग में क्या आनी चाहिए, हमेशा क्या बनाना होता है अपने को, F B D, free body diagram. एक काम करते चलो पहले अपन एफ बी डी बना देते हैं हर एक का। थ्री के जी ब्लॉक का एफ बी डी यहाँ पे बना देते हैं, ये हो जाएगा हमारा थ्री के जी ब्लॉक। फोर के जी ब्लॉक की एफ बी डी यहाँ पे बना देते हैं, ये हो गया मेरा फोर के जी ब्लॉक, ठीक है। तो इधर लिख दिया मैंने थ्री के जी, यहाँ पे हो गया फोर के जी, ठीक है। थ्री के जी, फोर के जी, थ्री के जी के ऊपर कौन सा कौन सा फोर्स आएगा बताओ मुझे, सारा सारा पहले मुझे बताओ सबसे इजी, इजी फोर्स कौन सा है, सबसे इजी फोर्स कौन सा होता है गाइस? थ्री के जी, फोर के जी सबसे इजी कौन सा होता है? M G, M G, M G, gravity, M G मतलब कितना थर्टी, ये कितना फोर्टी, सबसे इजी ना। हाँ, और कौन सा इजी होता है? थ्री के जी को ग्राउंड कहाँ पे पुश करेगा, ऊपर, तो नॉर्मल फोर्स एन वन, देखो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स एन वन, यहाँ पे नॉर्मल फोर्स कितना एन टू, समझ में आ रहा है क्या? तो ये तो सबसे इजी है ना। अरे अलोंग वाई एक्सिस वाले फोर्सेस सबसे इजी होते हैं, फटाफट ड्रॉ कर लिए मैंने, ठीक है। अब मुझे बताओ थ्री के जी को कौन पुश कर रहा है, थ्री के जी को पुश कौन कर रहा है?
कौन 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 धक्का दे रहा है? देखो थ्री केजी के ऊपर कौन से कौन से फोर्सेस है? एक तो ट्वेंटी एट न्यूटन जो रेड में है, मैं रेड में ऐसे लिखा देता हूँ यहाँ पे, तो एक हो गया मेरा ट्वेंटी एट न्यूटन वाला फोर्स, ठीक है। अब मुझे बताओ थ्री केजी को और कौन धक्का दे रहा है? इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में कौन है? क्या सेवन न्यूटन यहाँ पे लगेगा क्या थ्री केजी को? क्या मुझे बताओ seven newton direct three KG के ऊपर लगेगा? नहीं, वो डायरेक्ट में नहीं है ना भाई, नहीं लगेगा। थ्री केजी को कौन और धक्का दे रहा है? थ्री केजी के कांटेक्ट में और कौन है? फोर केजी है। और फोर केजी उसको धक्का कहाँ पे देगा? फोर केजी उसको धक्का कहाँ पे देगा? अरे फोर केजी थ्री केजी को धक्का कहाँ पे देगा? पीछे देगा। कितने से? एन थ्री से। तो जो फोर्सेस मैंने यहाँ पे ग्रीन में ड्रॉ किया एन थ्री, वो ड्रॉ करो यहाँ पे गाइस। सबको समझ में आ रहा है क्या? जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है एन थ्री, वो समझ में आया कैसे ड्रॉ किया? थ्री केजी को फोर केजी धक्का देगा पीछे, ठीक है। अब मुझे तो फोर केजी, फोर केजी को कौन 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 सा कौन सा फोर्स है? अब फोर केजी के ऊपर एक तो सेवन न्यूटन पीछे है, तो लगा दो वैसा का वैसा, सेवन न्यूटन पीछे है, ठीक है। फोर केजी के ऊपर फोर केजी को और कौन धक्का देगा बताओ मुझे? फोर केजी के डायरेक्ट कांटेक्ट में कौन है? थ्री केजी, थ्री केजी उसको धक्का देगा एन थ्री से आगे। देखो ना एक्शन रिएक्शन, देखो यहाँ पे एक्शन रिएक्शन एन थ्री आगे, इसके ऊपर एन थ्री पीछे, एन थ्री देखो एक्शन रिएक्शन में आ रहा है, न्यूटन थर्ड लॉ भी है ना यहाँ पे। ये आपको समझ में ये, ये डायग्राम जिस किस सबको समझ में आई कैसे बनाई मैंने या नहीं समझ में आई? मैं इरेज ये करके रखता हूँ इसको, कोई अलग, ठीक है। एक्सेलरेशन ए को मैं येलो में लिखता हूँ, और दोनों का एक्सेलरेशन, इसका बॉडी का एक्सेलरेशन भी इधर है, इस बॉडी का एक्सेलरेशन भी इधर है। मुझे होता है ये एफबीडी सबको ड्रॉ करने को आ गया है, समझ में आ गया कि how to draw the FBD, सबको समझ में आ गया एफबीडी कैसे ड्रॉ करना है। अब guys how to write the equation, देखो इक्वेशन पार्ट में आपको बताता हूँ, एक आगे बताता हूँ, फिर अपन आपको मैं इक्वेशन दूँगा, टेंशन मतलब। सब लोग यहाँ पे देखो, कोई भी एक बॉडी है, एक चीज ध्यान में रखना, ये मेरा फोर्स है एफ वन और ये मेरा फोर्स है एफ टू, और कभी भी मैंने एक्सेलरेशन को ऐसे लिखा तो आपको पता है क्या लिखने का, और उसका बॉडी का मास एम है, आपको तो इसका इक्वेशन कैसे लिखना होता है? एक्सेलरेशन इधर है, मतलब कौन सा फोर्स बड़ा होगा बताओ, एफ वन या एफ टू? एक्सेलरेशन इधर है तो फोर्स कौन सा बड़ा होगा, एफ वन या एफ टू? एफ वन बड़ा होगा। जब मैं इधर लिखता हूँ गाइस, मैं जब इधर लिखता हूँ F net is equal to mass into acceleration, तो ध्यान में रखना एफ नेट में, ये एफ नेट में कौन सा फोर्स आना चाहिए, एफ वन बड़ा एफ टू से, तो हम लोग क्या लिखेंगे, F one minus F two is equal to mass into acceleration. समझ में आ रहा है क्या? ठीक है, मैंने ऐसे ही कुछ लिखा यहाँ पे देखो, मैंने एक ऐसी बॉडी बनाई, सब लोग अब, अब बताओ मुझे, यहाँ पे मैंने एफ वन लिखा, यहाँ पे मैंने एफ टू लिखा और यहाँ पे मैंने एफ थ्री लिखा, ठीक है, और बॉडी का एक्सेलरेशन ऐसे लिखा, तो मुझे तो इसका इक्वेशन क्या आएगा बताओ फिर, और बॉडी का मास एम है। अब मुझे तो कौन फोर्स बड़ा होगा बताओ, कौन सा फोर्स बड़ा है, एफ टू एफ थ्री बड़ा है एफ वन से, तो अपन क्या लिखेंगे, इक्वेशन क्या लिखेंगे, F two plus F three minus F one is equal to क्या लिखेंगे? मास इंटू एक्सेलरेशन। सबको समझ में आ रहा है? सबको समझ में आ रहा है? मुझे तो इसका इक्वेशन बताओ क्या लिखेंगे। किसने लिखा है मास एम है, किसने बोला कि सर एक फोर्स है एन आगे है, एक फोर्स है टेन पीछे है और एक्सेलरेशन ऐसा है, तो मुझे तो इसका इक्वेशन क्या आएगा? क्या आएगा इसका इक्वेशन? एन, एन पता नहीं मुझे, तो N minus ten, N minus ten is equal to क्या? मास इंटू एक्सेलरेशन। सबको समझ में आ रहा है how to write the equation? So after FBD how to write the equation आपको सबको पता है। जहां पे एक्सेलरेशन नहीं है, मतलब सपोज अलोंग वाई एक्सेलरेशन नहीं है, तो सबसे इजी ये force equal to A force. Acceleration zero वाला फोर्स तो एकदम इजी इक्वेशन होता है। तो मुझे बताओ हर बॉडी के कितने इक्वेशन हो सकते हैं यहाँ पे? जैसे मैंने यहाँ पे दो बॉडीज लिखी है, बराबर। हर बॉडी का अलोंग एक्स वाला एक इक्वेशन, अलोंग वाई वाला इक्वेशन, बराबर। अलोंग एक्स वाला इक्वेशन, अलोंग वाई वाला इक्वेशन, कितने इक्वेशन आए? इसके दो, इसके दो, कितने हुए? दो दो दो, टू प्लस टू फोर। अब मुझे तो इसका इक्वेशन क्या आएगा? ठीक है, अब यहाँ पे देखो इसका इक्वेशन क्या आएगा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कौन सा कौन सा आएगा। पहले, पहले सबसे इजी कौन सा होगा? N one equal to thirty, N one equal to thirty, equation number one. इसका इक्वेशन क्या आएगा? N two is equal to forty. मुझे होता है ये दो इक्वेशन लिखने में कुछ भी मैंने कुछ पंगा था क्या? अरे N one equal to thirty, N two is equal to forty, along Y axis कोई भी बॉडी मूव ही नहीं कर रहा है, सबसे इजी घटिया इक्वेशन। ठीक है, अब देखो इसका, देखो इसका एक्सेलरेशन ए इधर है ट्वेंटी है, तो मुझे बताओ एक्सेलरेशन ए इधर है ट्वेंटी इधर है, नॉर्मल थ्री इधर है, तो मुझे एक बात बताओ, इसका इक्वेशन लिखना है मुझे, ठीक है, इसका इक्वेशन मुझे लिखना है ट्वेंटी एट एन थ्री, कौन बड़ा है? ट्वेंटी एट बड़ा है, एन थ्री बड़ा है? एक्सेलरेशन इधर, तो मुझे बताओ कौन सा फोर्स बड़ा होगा? ट्वेंटी एट बड़ा होगा एन थ्री से, तो हम लोग क्या लिखेंगे guys? Twenty eight minus N three is equal to क्या? Is equal to क्या? Mass into acceleration, three into A. अरे यही तो है ना, F net is equal to mass into acceleration के इक्वेशन लिख रहा हूं मैं, इक्वेशन नंबर थ्री। ठीक है, ये दो इक्वेशन तो हो गए। मुझे तो इसका इक्वेशन क्या आएगा? एन थ्री इधर, सेवन इधर, कौन बड़ा है? एक्सेलरेशन ए इधर है, तो एन थ्री माइनस क्या? N three minus, N three minus seven, अरे एन थ्री बड़ा है सेवन से, तो N three minus seven is equal to mass into acceleration four A, equation number four. सबको समझ में आ रहा है कि मैं क्या लिख रहा हूँ? सबको समझ में आ रहा है कि मैं क्या लिख रहा हूँ? ये equation number three, equation number four, दोनों को ऐड करो। अब ऐसे इक्वेशन को सॉल्व कैसे करना है? एन थ्री एन थ्री को कट करना है बाय एडिंग देम। ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ बाय एडिंग, ठीक है, बाय एडिंग क्या करेंगे, N three N three cut हो गया तो ट्वेंटी एट माइनस सेवन, तो बाय एडिंग twenty eight, twenty eight minus, uh, seven रह गया, four plus three seven A हो गया, ठीक है। N three N three cancel हो गया, देखो ना यहाँ पे एन थ्री इधर प्लस इधर माइनस है, ये सब आता ही है आपको। Twenty eight minus one twenty one is equal to seven A, A की वैल्यू कितनी आई थ्री, मुझे तो ए की वैल्यू थ्री आ गई मेरी। अब इस ए के वैल्यू थ्री को यहाँ पे पुट करो, कहीं पे भी पुट करो, ए की वैल्यू थ्री यहाँ पे पुट करो, क्या आएगा, फोर थ्री twelve, twelve plus seven कितना आता है नाइनटीन, ठीक है। तो एन थ्री की वैल्यू कितनी आएगी नाइनटीन, तो एन थ्री की वैल्यू कितनी आएगी नाइनटीन। सब कुछ सॉल्व हो गया कि नहीं हो गया? एन थ्री भी आया, ए भी आया, एन वन भी आया, एन टू भी आया, सारे अननोन सॉल्व हो गए मेरे। कोई दिक्कत? ये पहले आप लोग लिखो, फिर इसके बाद एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, फटाफट लिखो चलो।
ठीक है गाइस, ये बताओ, ये सबको समझ में आया कि नहीं आया? नहीं, नीट स्टूडेंट्स को 4:30 का लेक्चर अटेंड करने की जरूरत नहीं है, ओनली जेईई एडवांस स्टूडेंट्स। जो 4:30 का लेक्चर है वो थोड़ा सा अपर लेवल का लेक्चर है। हाँ, जेईई मेन के जो टॉपर वाले लोग हैं वो बैठ सकते हो, बट जेईई एडवांस वालों के लिए है वो, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे गाइस। कैसे करना है समझ में आया? देखो सब कुछ ध्यान में रखना, सारे अननोन्स लिख देने का, सारे नॉर्मल फोर्सेस, मतलब पूरा एफबीडी बनाने का। एफबीडी बनाने के बाद इक्वेशन लिखने का, इक्वेशन तो आपको लिखने को आता है कैसा, F is equal to M A वाला इक्वेशन, दो इक्वेशन, अलोंग वाई एक्सिस तो कोई इक्वेशन ही नहीं है, फटाफट अलोंग वाई एक्सिस तो एकदम इजी होता है, बेवकूफ वाला equation, N one thirty, N two forty, काम खत्म। अलोंग एक्स एक्सिस वाला इक्वेशन मेन होता है, जो मैंने आपको यहाँ पे लिख के बताया, और कैसे सॉल्व करना है बाय एडिंग ईच, ठीक है, by adding all the equation. तो फटाफट यहाँ पे देखते हैं एग्जाम्पल 4। चलो तुम लोग करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, चलो फटाफट फटाफट सॉल्व करो। एक ब्लॉक है, दो ब्लॉक है और तीन ब्लॉक है, ठीक है। ये टू के जी ब्लॉक है, फोर के जी ब्लॉक है और सिक्स के जी ब्लॉक है, 2 4 6, ठीक है। यहाँ पे मैंने फोर्स लगाया है 60 न्यूटन और यहाँ पे मैंने फोर्स लगाया है 24 न्यूटन, ठीक है। तो मुझे बताओ यहाँ पे मेन, मेन, मेन इक्वेशंस कौन से, सब लोग यहाँ पे देखो, पहले बताओ मेन नॉर्मल फोर्सेस कौन से, और इधर का नॉर्मल फोर्स कितना होगा, ग्राउंड वाला वो 20, इधर का 40, इधर का 60, वो तो इजी है कि नहीं है, वो तो इधर इजी है कि नहीं है, ये नीचे वाले तीन तो एकदम इजी है, ठीक है। तो अपने को जो मेन है वो है let's say N one, यहाँ पे इन दोनों के अंदर टू एंड फोर के अंदर होगा एन वन, ठीक है। अ, फोर एंड सिक्स के अंदर जो नॉर्मल फोर्स होगा उसको मैं लिखता हूँ एन टू, तो एन वन एन टू मुझे निकालना है और बॉडी का एक्सेलरेशन ए निकालना है। तो मुझे तीन मेन अननोन है मेरे, एन वन एन टू और ए। और सबसे बेवकूफ वाले कौन से, जिसको कुछ काम ही नहीं है, मतलब जो पता है अपने को कौन से कौन से। कोई बोलेगा सर ये हो गया एन थ्री, ये हो गया मेरा एन फोर, ये हो गया मेरा एन फाइव, ये तो इजी है ना, N three, N three twenty, N four. सबसे इजी मतलब क्या, N three is equal to twenty, N four is equal to forty और N five is equal to sixty.
ठीक है, ये तो तीन तो वैसे भी कुछ काम के है नहीं है, हो गया अपना। ठीक है, चलो फटाफट मुझे मेरा मेन जो मेन है वो निकालना है। ठीक है, फटाफट मुझे बताओ N one, N two and acceleration, इन तीनों की वैल्यू बताओ फटाफट क्या होगी। Draw the FBD, I will give you, uh, 3 to 4 minutes. फटाफट सबकी एफबीडी ड्रॉ करो, इक्वेशन लिखो, ठीक है, और बताओ आंसर कितना होगा। जिन लोग की कैलकुलेशन अच्छा है, जिन लोगों ने वीडियोस देख के आए मेरे, जिन लोगों ने लेक्चर्स देख के आए, वो फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। ठीक है, करो करो, मैं 2 मिनट और दे रहा हूँ, टेंशन मत लो। 2 केजी, 4 केजी, 6 केजी की प्रॉपर एफबीडी बनाओ और क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो।
चलो गाइस, अब एक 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 करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। टू के जी, फोर के जी, सिक्स के जी, सबका पहले मुझे एक बात बताओ, सबके एफबीडी पहले निकाल देते हैं अपन। जैसे ये टू के जी हो गया, फोर के जी हो गया, ठीक है, और यहाँ पे सिक्स के जी हो गया। तो टू के जी, ठीक है, फोर के जी और सिक्स के जी। चलो पहले तो मुझे बताओ यहाँ पे, आ, सबसे इजी वाला कौन सा होगा? सबसे इजी वाला जो है वो ब्लैक में ही रख देता हूं मैं उसको। नीचे होगा ट्वेंटी, ऊपर होगा एन थ्री, काम ही नहीं है इसका। ये होगा forty M G, M G, ऊपर होगा एन फोर, कुछ काम ही नहीं है इसका, ठीक है। नीचे होगा यहाँ पे सिक्सटी और ऊपर होगा यहाँ पे क्या, एन फाइव। मुझे तो इसका कुछ काम है क्या यहाँ पे? एकदम सिंपल, ठीक है। अब टू के जी के ऊपर कौन सा कौन सा फोर्स आएगा? अब आप देखोगे टू के जी के ऊपर जो फोर्स आएगा, टू के जी का जो ऊपर फोर्स आएगा वो आएगा कौन सा, कौन सा आएगा? टू के जी को कौन धक्का दे रहा है? सिक्सटी न्यूटन, तो सिक्सटी न्यूटन तो इधर आएगा, बराबर। अब टू के जी को मुझे बताओ, देखो टू के जी को ना सिक्स के जी धक्का दे रहा है ना ट्वेंटी फोर। अरे टू के जी के कांटेक्ट में कौन है? फोर के जी। फोर के जी उसको धक्का देगा पीछे, कितने से? एन वन से। तो ये जो भी है ना वो एन वन लिखो यहाँ पे गाइस, ये एन वन लिखो यहाँ पे, समझ में आ रहा है? हम्म, फिर ये होगी इसकी एफबी, मतलब सारे फोर्सेस को ड्रॉ हो गया। अब फोर के जी को कौन धक्का दे रहा है? फोर के जी को कौन धक्का दे रहा है? देखो फोर के जी को ना सिक्सटी धक्का दे रहा है ना ट्वेंटी फोर, ध्यान में रखना ये सिक्सटी ट्वेंटी फोर तो लगे हुए टू के जी फोर के जी, फोर के जी को कौन धक्का दे रहा है? इसके आजू बाजू में कौन है? टू के जी एंड सिक्स के जी, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट, ध्यान में रखना। टू के जी सिक्स के जी, फोर के जी को टू के जी धक्का देगा आगे एन वन से, फोर के जी को सिक्स के जी धक्का देगा पीछे एन टू से, ठीक है। तो ये हो गया एन टू। समझ में आ रहा है क्या? धक्का दे, देखो जो है आजू बाजू वाले सारे इसको धक्का देंगे, पुश करेंगे। तो सिक्स के जी वाला पुश करेगा पीछे, टू के जी वाला पुश करेगा आगे, सब कुछ मैंने कर दिया। सिक्स के जी को कौन पुश करेगा? फोर के जी आगे पुश करेगा, कितने से? एन टू से, ठीक है। तो ये तो हो गया मेरा एन टू। और, और ट्वेंटी फोर पुश करेगा पीछे, तो ट्वेंटी फोर पुश करेगा पीछे ऐसे, समझ में आ रहा है? तो ये सारे के सारे क्या हो गए, एफबीडीज हो गए। अब ये एफबीडी होने के बाद सबका एक्सेलरेशन देखो, सबका एक्सेलरेशन है, इसका भी एक्सेलरेशन आ गया क्योंकि सारे बॉडीज ऐसे जा रहे हैं, इसका भी एक्सेलरेशन ऐसा है, इसका भी एक्सेलरेशन ऐसा है। चलो इक्वेशन लिखो फटाफट, क्योंकि मेन अपने तीन अननोन थे। इक्वेशन लिखो चाहिए तो फटाफट इक्वेशन लिखो। हाँ, ये पहला टू के जी का लिखते, सिक्सटी आगे, ये एन वन पीछे, तो नेट फोर्स क्या होगा, मैं यहाँ पे लिख के रखता हूँ, चाहिए तो इक्वेशन लिखते हो हम लोग ऐसा लिखते हैं हमेशा, हमेशा इक्वेशन क्या लिखते हैं, F net is equal to mass into acceleration, ठीक है, ऐसा होता था ना। Now what is F net, sixty minus N one, तो सब मैं लिखता हूँ यहाँ पे sixty minus N one is equal to mass into acceleration which is two A, पहला इक्वेशन। फिर यहाँ पे जो एक्सेलरेशन आगे है, एन वन इधर, तो एन वन बड़ा है एन टू से, तो N one minus N two, देखो जो है वैसा लिखने का, is equal to mass, mass four into A. देखो लेफ्ट हैंड साइड ये वाला जो चीज है एफ नेट है, ये क्या है, मास इंटू एक्सेलरेशन। इधर देखो एन टू आगे ट्वेंटी फोर पीछे, तो N two minus twenty four again is equal to mass into acceleration six A. काम खत्म। अब देखो इक्वेशंस लिखने के बाद उसको एक के नीचे एक लिखो, एक दो तीन ऐसे लिखो, तीनों को ऐड करो। अब ऐड करने के बाद क्या क्या कट हो जाएगा देखो, और if you add them, if you add them guys, simple सी बात है ना, आपने सपोज ऐड कर लिया तो N one N one cut, N two N two cut, देखो ना minus N one plus N one minus N two plus N two, sixty minus twenty four बचेगा, तो सिक्सटी माइनस ट्वेंटी फोर बचेगा is equal to क्या, six plus four ten plus two twelve A. तो ए की वैल्यू क्या आई, ए की वैल्यू कितनी आई, thirty six, thirty six by twelve कितना, थ्री, तो ये कितना आया, थ्री मीटर पर सेकंड स्क्वायर। काम खत्म। अब ए की वैल्यू थ्री यहाँ पे डाल दो तो एन वन की वैल्यू आ जाएगी, एन टू की वैल्यू आ जाएगी। अब ये तो क्या है, तो बाई कैलकुलेशन ही है। ए की वैल्यू थ्री यहाँ पे डाल दो, सिक्स, सिक्सटी माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, फिफ्टी फोर, तो एक बार फिफ्टी फोर न्यूटन आ जाएगा। और थ्री की वैल्यू यहाँ पे डाल देने के बाद twenty four plus twelve thirty six, N two equal thirty six आ जाएगा। समझ में आ रहा है? सॉरी थर्टी सिक्स नहीं, कितना, सिक्स थ्री एटीन, तो ट्वेंटी फोर प्लस एटीन कितना हो जाएगा, फोर्टी टू। ठीक है, सबको समझ में आया क्या, कैसे करना है, सबको समझ में आया क्या गाइस?
चलो एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ और, ठीक है, थोड़ा सा टेंशन वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसमें नॉर्मल फोर्स, ग्रेविटी वीविटी सब यूज कर लिया, आपको समझ में आया डबल बॉडी ट्रिपल बॉडी के क्वेश्चन कैसे किया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल 5 दे रहा हूँ मैं इसको, हाँ, एक काम करो, इसको पहले स्क्रीनशॉट ले लो, जिसको, जिसका नहीं हुआ है फटाफट एक आधा मिनट दे रहा हूँ मैं आपको, फटाफट लिख दो। चलो चलो हो गया, आगे बढ़े। अब एक छोटा सा एग्जाम्पल, सब लोग यहाँ पे देखो, ये एक ब्लॉक है, इस ब्लॉक को ये एक ब्लॉक लगा हुआ है, ठीक है, और इसको मैं ऊपर खींच रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये टू के जी का ब्लॉक है, ये थ्री के जी का ब्लॉक है, ठीक है, और मैं इसको खींच रहा हूँ सेवेंटी न्यूटन फोर्स से ऊपर। तो पहले तो मुझे बताओ यहाँ पे ये जो फोर्स मैं खींच रहा हूँ, ये फोर्स सेवेंटी न्यूटन, इसमें टेंशन कितना होगा? ये जो टेंशन है, इसको टेंशन अपन इधर का टेंशन मान लेते हैं मैं टी, तो मुझे, मुझे बोला कि इसमें टेंशन टी कितना होगा, और मुझे बताओ ये कहाँ पे ब्लॉक जाएगा, टू के जी थ्री के जी, ब्लॉक ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा? ब्लॉक ऊपर जाएगा, जैसे टेंशन टी पकड़ लेते हैं तो ब्लॉक जाएगा ऊपर, तो ब्लॉक का एक्सेलरेशन ए इधर भी ऊपर है, इसका ए उधर भी ऊपर है। तो यहाँ पे मेरा क्वेश्चन है find this tension and acceleration, ये दोनों आपको निकालना है, फटाफट निकालो। चलो फाइंड द टेंशन, पहले दोनों की एफबीडी ड्रॉ करो, आपको जो भी आपको समझ में आएगा, ठीक है, उससे आप, अ, पहले एफबीडी निकाल के ड्रॉ करो और मुझे बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। चलो <clears throat> फटाफट।
चलो मुझे तो टू के जी थ्री के जी कैसे करोगे, क्या क्या करोगे इसमें? ये टू के जी की बॉडी है, थ्री के जी की बॉडी है, किस तरीके से आप करोगे क्वेश्चंस को सॉल्व? गाइस देखो यहाँ पे ये टू के जी थ्री के जी, आप क्या करोगे? देखो यहाँ पे सब लोग यहाँ पे देखो, अपन एफबीडी बना देते हैं, पहले एफबीडी बना देते हैं क्योंकि एफबीडी बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एफबीडी मैं यहाँ पे बाजू में बना देता हूँ। ये हो गई मेरी टू के जी की एफबीडी, ये हो गई मेरी थ्री के जी की एफबीडी। अब सब लोग यहाँ पे देखो, ये टू के जी की होगी, थ्री के जी की होगी। अब टू के जी के अंदर सब लोग यहाँ पे देखो, टू के जी के ऊपर जो फोर्स आएगा सेवेंटी, वो ऊपर आएगा, ठीक है। टू के जी के ऊपर और कौन सा फोर्स आएगा, कोई बोल सकता है और कौन सा फोर्स आएगा? सबसे सिंपल फोर्स भाई, ग्रेविटी, भूलो मत। एमजी, एमजी, एमजी आएगा ना यहाँ पे, एमजी इज ट्वेंटी, यहाँ पे भी एमजी आएगा कितना, थर्टी, ये भूलो मत, ठीक है। अब पहले तो एमजी ड्रॉ कर लिया, अब मैं काम करता हूँ इसको अलग कलर में लिखता हूँ। चलो ये टेंशन टी है, तो मुझे बताओ टू के जी के ऊपर टू के जी को टेंशन कहाँ पे खींचेगा, तो टेंशन टी कहाँ पे खींचेगा, नीचे, ठीक है। थ्री के जी को टेंशन टी कहाँ पे खींचेगा, ऊपर। ये सबको एफबीडी समझ में आई क्या? क्या मुझे, मुझे बताओ ये सबको एफबीडी समझ में आई? ये एक फोर्स, ग्रेविटी एंड टेंशन, ये सब आएगा, ठीक है। एक बार एफबीडी बनाने आ गई, एक्सेलरेशन लिख दिया, एक्सेलरेशन ए ऊपर, इसमें भी एक्सेलरेशन ए ऊपर, बस इक्वेशन लिखो, अभी काम खत्म तुम्हारा। इसका एक्सेलरेशन क्या है, ये सेवेंटी ऊपर है, टी एन ट्वेंटी नीचे, तो इसका इक्वेशन क्या आएगा, सेवेंटी माइनस ये टी एन ट्वेंटी नीचे, तो minus T minus twenty, minus T minus twenty, बराबर ना? समझ में आ रहा है क्या? सेवेंटी या ब्रैकेट में टी, टी प्लस ट्वेंटी जो भी है, is equal to mass into acceleration. Mass into acceleration कितना है, टू इंटू ए।
ठीक है, इक्वेशन नंबर वन। फिर उसके बाद टी ऊपर थर्टी नीचे, तो T minus thirty is equal to mass into acceleration three into A. ये सबको समझ में आ रहा है क्या? लेफ्ट साइड में एफ नेट, इधर मास इंटू एक्सेलरेशन, जो अपन लिखते हैं ना F net is equal to mass into acceleration, जो लिखते हैं हमेशा वही है, ठीक है। अब इन दो इक्वेशन को क्या करो, ऐड कर लो, तो टी और टी कैंसिल कर देंगे, टी माइनस टी कैंसिल, तो seventy minus twenty minus thirty, answer कितना आएगा गाइस? यहाँ पे ध्यान में रखना, seventy minus twenty minus thirty is equal to five A, तो ए की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ पे, twenty by five which is equal to four, four metre per second square. सबको समझ में आ रहा है? ए फोर की वैल्यू यहाँ पे डाल दो, four is twelve, thirty plus twelve कितना आएगा, फोर्टी टू। तो टेंशन की वैल्यू कितनी आएगी, फोर थ्री ट्वेल्व यहाँ पे डाल दो, ट्वेल्व प्लस थर्टी, कहीं पे भी डाल के कर सकते हो। ये तो सॉल्विंग इक्वेशन है, तो मैथ्स से गाइस देखो इक्वेशन सॉल्व करना इज मैथ्स, इक्वेशन सॉल्व करना इज मैथ्स, इक्वेशन लिखना इज फिजिक्स, ठीक है। इक्वेशन लिख के हो गया मतलब आपका फिजिक्स का काम हो चुका है, सॉल्व करने का काम आपको मैथ्स से करना पड़ेगा। ये सबको समझ में आया अब तक गाइस? ये समझ में आएगा सबको? How to use NEWTON LAW'S OF MOTION, F is equal to M A B में कैसे करते हैं, लगाते हैं, सबको समझ में आया? सबको समझ में आया? अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, लास्ट की चीज है, उसके बाद करके अपन खत्म कर लेंगे। पुलीज आज नहीं करेंगे, पुलीज कल आ, अगले लेक्चर में कर लेंगे, ठीक है। पुलीज एंड स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट, तो आप लोग पढ़ के आना, पुली एंड स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट आपका होमवर्क है गाइस, ध्यान में रखना। होमवर्क देखो क्या है, ये आपको ढूंढना है अपने वीडियो से, Masterclass के वीडियोस में आपका होमवर्क होगा। पुली का पूरा पढ़ के आओ, स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट पूरा पढ़ के आओ, स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इससे पुली एंड स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट से बनते हैं, ठीक है। तो ये अगले लेक्चर में होगा, और उसके अगले लेक्चर में मैं wedge constraint and pseudo force बढ़ा दूँगा, ठीक है। तो अगले लेक्चर में ये पुली एंड स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट आपका पूरा का पूरा अच्छे से वीडियोस देख के आओ, ठीक है। ये वीडियोस पूरा का पूरा देख के आओ यूट्यूब से, लिंक विंक पूरा शेयर किया हुआ है ऑलरेडी, लिंक नहीं होगा Masterclass के चैनल पे जाओ, आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक चीज मुझे आपको देख बतानी है, सब लोग यहाँ पे देखो, आ, सब लोग, सब लोग यहाँ पे देखो, इंक्लाइन प्लेन, सपोज मैंने ब्लॉक को इंक्लाइन प्लेन में रखा, देखो ऐसे एक ब्लॉक को मैंने इंक्लाइन प्लेन में रखा और ये एंगल थीटा, ये एंगल कुछ भी हो सकता है थीटा, ठीक है। अब ब्लॉक को देखो ऐसे रखा हुआ है, मास एम, आपको पता है ब्लॉक कैसे आएगा, बताओ कोई बोल सकता है ब्लॉक कैसे आने वाला है? ये ब्लॉक कैसे आने वाला है, सीधा ऐसे आएगा कि नहीं?
सीधा ऐसे मूव करेगा कि नहीं? तो क्या एक बात बताओ, क्या मेरे X and Y axis change हुए यहाँ पे? क्या मेरे X and Y axis change हुए कि नहीं हुए? ठीक है, तो इसको करने के पहले मुझे एक छोटा सा आपको क्वेश्चन पूछना है। सपोज मेरे एक्स एंड वाई एक्सिस ऐसे होंगे, जैसे this is my X axis और this is my Y axis, और मैंने बोला कि मेरा ये एक ब्लॉक, एक ये है, एक फोर्स है ग्रेविटी एम जी, ठीक है, और यहाँ पे एक फोर्स है एन, ठीक है, और मैंने बोला एंगल थीटा, तो मैं बताऊँ मुझे किसका मैं कंपोनेंट किसका लूँगा, एन का या एम जी का? देखो मैंने एक्स वाई एक्सिस को टिल्ट कर दिया, एक्स एंड वाई एक्सिस में मैं अपने हिसाब से रख सकता हूँ, अपने हिसाब से। कौन यहाँ पे कौन सा force along X and Y axis नहीं है, कौन सा force X and Y axis नहीं है यहाँ पे? ग्रेविटी या नॉर्मल? ग्रेविटी नहीं, ठीक है, ग्रेविटी नहीं, तो ग्रेविटी नहीं है तो एम जी जो है, तो क्या एम जी के यहाँ पे एम जी एंगल थीटा है, तो यहाँ पे जो कंपोनेंट आएगा एम जी का कौन सा आएगा, एम जी कौन सा, एम जी क्या आ जाएगा, कॉस थीटा कंपोनेंट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कंपोनेंट क्या आ जाएगा, एम जी का कौन सा कंपोनेंट आएगा, देखो एम जी थीटा के बाजू वाला कॉस, इधर वाला एम जी साइन थीटा। अब मुझे होता है M G cos theta, M G sine theta मैंने सपोज कर लिया, तो एम जी का कुछ काम है क्या अभी? एम जी का कुछ काम नहीं है, बराबर ना गाइस? एम जी का कुछ काम है क्या? नहीं है। सपोज, सपोज मैंने बोला एक्सेलरेशन अलोंग वाई जीरो, मैंने बोला एक्सेलरेशन अलोंग वाई जीरो है और एक्सेलरेशन अलोंग एक्स ऐसे है, तो बताओ मुझे क्या करेंगे? एक्सेलरेशन अलोंग वाई जीरो मतलब क्या, कौन किस किस को कट करेगा? एन और एम जी कॉस एक जीरो क्या करने वाले, N and M G cos zero क्या करने वाले, कट। तो मैं क्या बोल लिख दूँगा, मैं इसमें क्या लिख दूँगा, N is equal to M G cos theta लिख दूँगा कि नहीं लिख दूँगा, बताओ मुझे। ये क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन अलोंग वाई जीरो है ना भाई, तो इक्वेशन नंबर वन तो ये आएगा, ठीक है। और एम जी साइन थीटा ऐसे है तो हम लोग क्या लिखेंगे, एम जी साइन थीटा, ठीक है, इज इक्वल टू क्या, मास, सपोज इसका मास एम है तो आम M into A X, mass into acceleration along X axis, equation number two. ये सबको समझ में आएगा equation? This is how you write the equation guys. तो एम जी ऐसे एंगल थीटा। अब यहाँ पे देखो ये सेम चीज, सेम चीज एफबीडी में ड्रॉ करते हैं गाइस। मैंने आपको ऑलरेडी एफबीडी बता चुका हूं मैं। यहाँ पे आप देखोगे ये मास एम रखा हुआ है। पहले तो हम लोग क्या करेंगे, ये हो जाएगी मेरी एक एक्सिस, क्योंकि ब्लॉक ऐसे मूव करने वाला है तो जहाँ पे मूव करता है वो एक्सिस हो जाएगी, यहाँ पे हो जाएगी मेरी दूसरी एक्सिस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, चाहिए तो काम करते, रुको रुको, अपन ना एक्सिस को भी थोड़ा सा अच्छे से ही ड्रॉ कर लेते हैं क्योंकि फर्स्ट टाइम ड्रॉ कर रहे हैं अपन, ठीक है। तो लेट्स ड्रॉ प्रॉपरली ना। ये एक एक्सिस हो गई, ये एक एक्सिस हो गई, ये मेरी एक्स एक्सिस हो गई, ये मेरी वाई एक्सिस हो गई। ग्रेविटी को ड्रॉ करेंगे एम जी, और ये वाला पूरा का सरफेस इंक्लाइन सरफेस को पुश करेगा ऊपर, तो नॉर्मल फोर्स कहाँ पे आएगा? ऊपर। ये मुझे बताओ सबको समझ में आएगा दो फोर्सेस, ये फोर्सेस समझ में। अब देखो यहाँ का जो एंगल थीटा होता है ना गाइस, यहाँ का जो एंगल थीटा होता है ध्यान में रखना, जो यहाँ पे एंगल थीटा होता है बाय ज्योमेट्री, बाय ज्योमेट्री ये एंगल थीटा और ये एंगल थीटा दोनों क्या होते हैं? सेम होते हैं, याद रखो अभी, ठीक है। कुछ लोग ज्योमेट्री से इसको प्रूव भी कर सकते हैं, वो आपका होमवर्क है ये प्रूव करना। ये मैंने अपने नॉर्मल, अ, पिछले वाले लेक्चर्स में भी बताया हुआ है। ये एंगल थीटा और ये एंगल थीटा दोनों सेम होता है, that you have to prove, ठीक है। अब देखो एम जी एंगल थीटा है, तो मुझे बताओ ये कंपोनेंट क्या होगा, ये कंपोनेंट क्या होगा एम जी का, एम जी का ये कंपोनेंट क्या होगा, एम जी क्या हो जाएगा कॉस थीटा, एम जी का ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा एम जी साइन थीटा। और कोई बोल सकता है यहाँ पे एक ब्लॉक जो है कैसे आ रहा है, ब्लॉक कैसे आ रहा है, ब्लॉक इज कमिंग डाउन ऐसे, तो मैं लिखता हूँ एक्सिस अलोंग एक्स एक्सिस ऐसे मूव कर रहा है, ब्लॉक यहाँ पे मूव ही नहीं कर रहा है। So acceleration along Y axis कितना है, एक्सेलरेशन अलोंग वाई एक्सिस कितना है, जीरो है। तो मुझे तो इसका इक्वेशन क्या आएगा, ये आपको लिख के फिर खत्म करना है, ये मेरा लास्ट का चीज है। तो वाई एक्सिस के लिए इक्वेशन क्या आएगा, वाई एक्सिस के लिए इक्वेशन आएगा guys N is equal to, N is equal to M G cos theta, equation number 1, ठीक है। और, और ये ऐसे आने वाला है, तो एक्स एक्सिस के लिए इक्वेशन आएगा, एक्स एक्सिस का इक्वेशन मैं यहाँ पे लिखता हूँ एफ नेट, एफ नेट एक ही है एम जी साइन थीटा, ठीक है। मैं लिखूँगा F is equal to M A कर लूँगा मैं। अब यहाँ पे बेचारा एक ही फोर्स है एम जी साइन थीटा, तो इसको मैं लिखता हूँ guys M G sine theta is equal to mass into acceleration, so mass into acceleration along x axis, equation number 2। M M cancel, तो तुम एम एम कैंसिल हो जाएगा, एक्सिस में एक्सिस कितना आएगा जी साइन थीटा। ये लिखो, ये इंपॉर्टेंट है, अपन अगले लेक्चर में इसको कंटिन्यू करेंगे, काम आने वाला है guys. This is motion on incline plane, right, how to draw FBD for incline plane, ठीक है। शाम का लेक्चर थर्मोडायनामिक्स का है, अटेंड करो। थर्मोडायनामिक्स लास्ट का लेक्चर, हीट एंड थर्मोडायनामिक्स खत्म होने वाला है आज, ठीक है। और सीधा फिर ट्रांसफर चालू होगा, हीट ट्रांसफर, वो पूरा का पूरा अलग पार्ट है। आज हीट एंड थर्मोडायनामिक्स खत्म होने वाला है, एंड एंड, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लेके रखो, इसका भी स्क्रीनशॉट लो। ये सेम था, मतलब ये तो यही, ये सेम चीज मैंने यहाँ पे दिखाई है, तो यही कर दो ना, यही लिख दो यार, सेम ही चीज मैंने बता दी यहाँ पे। हाँ ट्वेल्थ पोर्शन भी भाई, हीट मतलब मैं जेई में ऐसा नहीं चलता, जेई में, जेई नीट में जब मैं पढ़ा था तो ट्वेल्थ का भी हीट खत्म हो गया है अपना, ट्वेल्थ का भी और इलेवेंथ का दोनों का हीट, मतलब एचएससी वाला पार्ट पूरा खत्म हो जाता है वो, हम लोग आधा अधूरा नहीं करते, खत्म तो पूरा खत्म, ठीक है।
चलो आगे बढ़े, मतलब आगे बढ़े क्या, चलो, अ, कंप्लीट कर लेते हैं भाई। बाय गाइस, मिलते हैं फिर, सी यू। पूरा, अ, string equation, string constraint, pulley सब देख के आओ अगले लेक्चर में प्रॉपर तरीके से। नोट्स जिन्होंने देख के आया, नोट्स बनाए, बनाए होंगे, अच्छी बात है बहुत ही, ठीक है। चलो बाय गाइस।